Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हो दोस्तों आप सभी लोग? I hope आप बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो दोस्तों welcome to CA CMA and CS final mission Sambhav 2.0 chapter wise chart revision for GST, जिसमें हमने बहुत सारे चैप्टर्स ऑलरेडी अच्छे से रिवाइज कर लिए हैं और आज का हमारा रिवीजन के टॉपिक्स हो गए और वो है accounts and records, advance ruling and job work. तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि अगेन ये जो तीन चैप्टर्स है आपने चार्ट से कवर करके क्वेश्चनर कवर कर लिया, that's enough. इससे ज़्यादा आपको कवर करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आ, यहाँ पे एग्जाम में आए हुए और आरटीपी में पूछे हुए क्वेश्चंस पे ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेना, सो that आपका बहुत अच्छे से ये टॉपिक कवर हो जाएगा। तो मेरी revision, chart book and question है, that's enough. चलिए, और रिवीजन स्टार्ट करने के पहले मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पे अगर कोई फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहा होगा तो हमने बहुत सारे चैप्टर्स के रिवीजन वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दिए हैं। आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, thinkgstthinkvishalsir. आ, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट भी दिया है, क्वेश्चनर्स की प्लेलिस्ट भी दिया है, साथ साथ में मैंने यहाँ पे अमेंडमेंट्स की भी प्लेलिस्ट दिया हुआ है, तो जिससे आप रेफर कर सकते हो। फर्स्ट टाइम अगर कोई ये वीडियो देख रहा होगा तो मैं ये बता दूं कि पहले वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ है कि मिशन संभव के अपडेटेड चार्ट्स बुक के लिए प्लस अदर अमेंडमेंट्स के लिए आपको अमेंडमेंट नोट्स और जो भी मेरी समरी नोट्स होगी इससे रिलेटेड, तो अगर आपको अपडेटेड नोट्स चाहिए तो आपको ये जो है मिशन संभव हमारे वेबसाइट पे vsmartacademy dot com free content में जाके फाइनल सेक्शन में आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा और आपके लॉगिन में आपको सब्सक्राइब। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, आप टेलीग्राम ग्रुप में मिशन संभव का ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि मेरी सारी कमेंट्स वहाँ पे आते रहेगी और कोई इंपॉर्टेंट डिस्कशन रहा तो मैं आपके साथ उस ग्रुप में शेयर करते रहूँगा। चलिए दोस्तों आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। Are you ready? Yes और नो? और आज का रिवीजन अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपनी कमेंट्स जरूर। Thank you so much. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा रिवीजन। पहले हम अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स कवर करेंगे, दूसरा एडवांस रूलिंग कवर करेंगे और तीसरा हम यहाँ पे जॉब वर्क। Then चलो आ जाते हैं अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स में। बेटा अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स वैसे कोई इतना जीएसटी में ये कंप्लायंसेस जो है इतने कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। सिंपल अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स की उन्होंने प्रोविजन रखी है और सेक्शन 35, 36 में कुछ रिक्वायरमेंट्स रखी है कि भाई जीएसटी के हिसाब से हमारा जब भी ऑफिसर चेक करने आएगा आपके अकाउंट्स रिकॉर्ड तो एटलीस्ट इस टाइप के अकाउंट्स और रिकॉर्ड्स आपको मेंटेन करना जरूरी है। मैंने पूरा चार्ट दो पार्ट में डिवाइड किया। एक, अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन हो गए, सप्लायर हो गए, रिसिपिएंट हो गए, जो भी आपकी लाइबिलिटी होती है, रजिस्टर्ड पर्सन हो गए तो आपको रिकॉर्ड्स कैसे मेंटेन करने हैं। और specially section 35 to read with rule 58, okay, वेयरहाउस कीपर जो होते हैं या ट्रांसपोर्टर होते हैं उनको ये स्कोप में लाया गया है और उनको भी अकाउंट्स ऑन रिकॉर्ड मेंटेन करने की प्रोविजंस दी गई है। और सेक्शन 35(2 में रीड विथ रूल 58, ओके, उनको भी कुछ रिक्वायरमेंट्स दी है कि उन्होंने किस टाइप के रिकॉर्ड्स मेंटेन करने चाहिए और आपने एज पर जीएसटी लॉ ये सारे रिकॉर्ड्स मेंटेन करने चाहिए। चलिए सबसे पहले तो हम खत्म करते हैं रजिस्टर्ड पर्सन में और फिर आएंगे वेयरहाउस कीपर के लिए क्या रिकॉर्ड की कंप्लायंसेस करने हैं, ट्रांसपोर्टर के लिए क्या रिकॉर्ड्स के कंप्लायंस करने हैं। रजिस्टर्ड पर्सन होगा तो मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड करता हूं। ओके, यहाँ पे जनरल और स्पेशल केसेस, ये थोड़ा एरो उधर चले गया, जनरल और स्पेशल केसेस। जनरल, अब ये दोनों क्या ये है कि जनरली उनको क्या रिकॉर्ड्स मेंटेन करने पड़ते हैं। जनरल का मतलब ये सारे रजिस्टर्ड पर्सन को मेंटेन करने पड़ेंगे, हाँ, लेकिन कुछ स्पेशल केसेस है वहां पे एग्जाम्पल के तौर पे अगर, अ, एजेंट, आप एजेंट हो गए तो कौन से एडिशनल रिकॉर्ड मेंटेन करने हैं, आप अगर मैन्युफैक्चरर हो गए, आप अगर यहाँ पे सप्लायर ऑफ सर्विसेज हो गए, या आप जो है वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर हो गए, या next C and F agent हो गए, तो ये केस में आपको क्या स्पेशल रिकॉर्ड्स मेंटेन करने हैं वो हम देखेंगे। तो जनरली ओके कौन-कौन से रिकॉर्ड्स आपको मेंटेन करने पड़ते हैं। सेक्शन 35(1 कहता है books of account, books okay कुछ उसकी रिक्वायरमेंट है। पहला, books of account to be kept and maintained at principal place of business and additional place of business. आपको जो बुक्स ऑफ अकाउंट, ओके, पहली उनकी रिक्वायरमेंट है कि इंडिया के सारे रजिस्टर्ड पर्सन समझ लो कि आपको जो बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करना है, आपका जो प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस है वहां तो मेंटेन करना ही है, और आपके रजिस्ट्रेशन में आपने जो एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस बताई है वहां पे भी उस respective additional place of business के रिकॉर्ड्स आपके होने चाहिए। इसके अलावा आपके रिकॉर्ड्स और कहीं पे भी नहीं होने चाहिए। अगर इसके अलावा आपके हमें रिकॉर्ड्स आपके घर पे दिख गए या इधर उधर दिख गए तो हम कुछ गड़बड़ मानेंगे और शायद हो सकता है कि आपके ऊपर एक्शन लगे। ओके, तो या फिर आप जब भी हमारी स्क्रूटिनी हो तो आप ये नहीं कह सकते अरे सर रिकॉर्ड्स तो घर पे रखे हुए हैं, ओके लेके आता हूं घर से। नहीं, आपके record compulsory principal place of business या एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस पर ही होने चाहिए जो आपने रजिस्टर्ड करवाई है। Books found at unregistered premises, अगर हमें आपके बुक्स कोई अनरजिस्टर्ड प्रीमाइसेस पे दिखे तो deem to belong to registered person. हाँ, अब ये देखो, ये बहुत डेंजरस सिचुएशन है। ओके, ये कहते हैं कि अगर कहीं पे हमें और दूसरे प्लेस पे रिकॉर्ड्स दिखे तो हम आपके ही वो मान लेंगे। बहुत सी बार डायरी मिल जाती है, चीट मिल जाता है, कुछ आपने ब्लैक में सेल किया होगा तो वो मिल जाता है। अगर हमको ऐसे कुछ रिकॉर्ड्स मिले तो वो हम आपके ही मान लेंगे और उसके बेस पे आपके एक्शन, हमारा ऑफिसर आपके अगेंस्ट में एक्शन ले सकता है। चलिए, तो ये तो था प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस या additional place of business. Okay, उसके बाद में दूसरा अगर हम देखें तो accounts and records. Okay, section 35(1 कहता है कि आपको किस टाइप के अकाउंट्स और किस टाइप के रिकॉर्ड्स और डॉक्यूमेंट मेंटेन करने हैं। ओके, चलिए, तो अब आपको जो भी रिस्पेक्टिव आपको लागू होगा, ओके, वो आपको मेंटेन करना है। जैसे अकाउंट्स में प्रोडक्शन ऑफ गुड्स का अकाउंट्स आपको प्रॉपरली मेंटेन करना पड़ेगा। ओके, अगर आप स्पेशली मैन्युफैक्चर हो गए, अगर ट्रेडर हो गए तो प्रोडक्शन ऑफ गुड्स का तो सवाल ही नहीं है, लेकिन मैन्युफैक्चर हो गए या मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी आप ट्रेडिंग के साथ करते होगे तो आपको प्रोडक्शन के अकाउंट्स प्रॉपर रखने पड़ेंगे।
दूसरा, inward supply, inward and outward supply of goods और सर्विसेज, जी एंड एस मतलब गुड्स और सर्विसेज, यानी आपका कोई, आपको सारे कितने गुड्स इनवर्ड हुए, सर्विसेज कितने इनवर्ड हुई, आउटवर्ड कितने हैं, इसके भी प्रॉपर अकाउंटिंग आपको करनी पड़ेगी। उसके बाद में stock of goods and output tax payable, आपका स्टॉक, आपके स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक, आपने purchases, less issued for production या सेल और क्लोजिंग स्टॉक, इसके प्रॉपर अकाउंटिंग आपको करनी पड़ेगी। और आउटपुट टैक्स पेएबल और पेड, उसकी भी आपको डिटेल अकाउंटिंग करनी पड़ेगी। बेटा थ्योरी है, लर्न करना पड़ेगा, मैं तो सिर्फ समझा सकता हूं आपको। दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां स्टार्ट करो, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये दो चीजें not required for composition scheme. अगर आप कंपोजिशन स्कीम में हो तो इवन दो आप रजिस्टर्ड पर्सन हो, पर ये आपने स्टॉक का रिकॉर्ड्स नहीं मेंटेन किया तो भी चलेगा, आउटपुट टैक्स पेएबल का रिकॉर्ड नहीं मेंटेन किया तो भी चलेगा। लेकिन ओके, ये सिर्फ बेनिफिट कंपोजिशन स्कीम को है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था फॉर 2 मार्क्स। ओके, कौन से ऐसे रिकॉर्ड है जो कंपोजिशन डीलर को मेंटेन नहीं करने पड़ते हैं, तो इसमें दो चीजें आएगी। ओके, इसमें दो चीजें आएगी, एक आपका स्टॉक ऑफ गुड्स और दूसरा आउटपुट टैक्स पेएबल और पेड। तो वो सिचुएशन में ये दो चीजें कंपोजिशन स्कीम के अंदर में नहीं आएगी। सेम आईटीसी अवेल, ओके देखो ये लिस्ट दी है, जो जो आपको अप्लीकेबल है वो आपको फॉलो करना है। अगर आप आईटीसी ले रहे होगे, जैसे कंपोजिशन स्कीम में तो आईटीसी लेता ही नहीं हूं, पर जहां पे भी ले रहे हो तो जितना भी आईटीसी आप अवेल करोगे उसके रिकॉर्ड्स आपको मेंटेन करने पड़ेंगे एंड अदर पर्टिकुलर्स। ओके, अगर कोई प्रिस्क्राइब रिकॉर्ड्स है तो आपको मेंटेन करना है। नेक्स्ट वो कहते हैं goods are kept at other declared location. अगर आपने गुड्स ओके ऐसे लोकेशन पे रख दिया जो आपका रजिस्टर्ड वेयर हाउस नहीं है, एडिशनल प्लेस आपने डिक्लेयर नहीं किया है, क्योंकि देखो आपको वेयर हाउस में रखना है तो आपको डिक्लेयर करना पड़ता है कि एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस है, आपको डेपो पे रखना है अंडर सेम रजिस्ट्रेशन तो आपको डिक्लेयर करना पड़ता है कि एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस है। और अगर आपने ओके जैसे वेयर हाउस में, जैसे एक एग्जांपल के तौर पे आप अपने फैक्ट्री से या अपने शॉप से वेयर हाउस शिफ्ट कर सकते हो क्या without payment of GST? Yes, अगर वो सिंगल रजिस्ट्रेशन में है और वो अगर डीडीपी नहीं है, सुनो वो सिंगल रजिस्ट्रेशन में है और वो डीडीपी नहीं है, तो वो सिचुएशन में ओके यहां पे रूल 55 चालान, रूल 55 चालान में आप ऐसे वेयर हाउस में गुड्स डाल सकते हो जो आपने डिक्लेयर किया है एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस। लेकिन आपने अगर गुड्स कोई ऐसे प्लेस पे रख दिया जो आपने additional place of business registration करते वक्त डिक्लेयर नहीं किया, तो वो केस में वो डीम सप्लाई मान लिया जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट प्रोविजन हाईलाइट करना। ओके, वो, वो केस में वो डीम सप्लाई मान लिया जाएगा और वो स्टॉक पे आपको क्रेडिट देना पड़ेगा। ओके, ऐसे बहुत सी बार अभी जीएसटी में समझ में आ रहा है कि आपका स्टॉक जो है ऐसे प्लेस पे मिल गया जो एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं है, तो गवर्नमेंट फटाफट उसका असेसमेंट करती है, डीम सप्लाई मान के जीएसटी का नोटिस इशू कर देती है, साथ साथ में उस पर इंटरेस्ट पेनल्टी भी लगाती है। अब दो पॉइंट को समझ लो। ओके, आपके बुक्स ऑफ अकाउंट या रिकॉर्ड, आपके बुक्स ऑफ अकाउंट या रिकॉर्ड ओके ऐसे प्लेस पे मिल गए ऐसे प्लेस पे मिल गए जो अनरजिस्टर्ड है, ओके, अनरजिस्टर्ड प्लेस है, आपके घर पे मिल गए, तो वो भी प्रोसीडिंग के लिए कंसीडर कर लिए जाएंगे। जैसे बहुत सी बार डायरी वगैरह पुराने लोग क्या करते थे, जो भी कुछ ब्लैक मार्केटिंग में जिसकी एंट्री नहीं करना है, डायरी में लिख के रखना, खाली पेज पे लिख के रखना। अगर हमारी स्क्रूटिनी में, हमारे इन्वेस्टिगेशन में हमें ऐसा पता चला कि आपने अपने घर पे या कोई प्लेस पे और कि कुछ डायरी मेंटेन की है, कुछ आपने चीट वगैरह मेंटेन किया है, तो वो भी ओके आपके मान लिए जाएंगे। अगर आपकी अनरजिस्टर्ड प्लेस है आपके मान लिए जाएंगे। आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से नहीं बच सकते कि नहीं बाबा ये तो अनरजिस्टर्ड मैंने नहीं मेंटेन किया, आपके प्लेस पे मिला ना, आपके प्लेस पे मिला, तो ऐसे केस में वो जो भी रिकॉर्ड्स मिले होंगे अनरजिस्टर्ड प्लेस पे, ओके, वो प्रीमाइसेस पे, वो आपके ही मान के हम आगे प्रोसीडिंग में यूज कर सकते हैं। साथ साथ में ये पॉइंट क्या कहता है, ये रिकॉर्ड्स के बारे में नहीं कहता, ये, ये कहता है कि आपने अगर कोई गुड्स ओके ऐसे प्लेस पर रख दिए जो रजिस्टर्ड नहीं है या जो आपने as additional place of business registered नहीं करवाया है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपका, सुनो, रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपका जो है ओके यहाँ पे वो, अ, अ, आइदर रजिस्ट्रेशन करते वक्त वो प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस आपको पूछते हैं या एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस आपको पूछते हैं, और वो प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस या एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस आपको डिक्लेयर करना पड़ता है। अब ये जो प्रिन-, अ, आपने additional place of business declare नहीं किया होगा और आपका वो प्लेस पे स्टॉक मिल गया, तो गवर्नमेंट इमीडिएट उसके ऊपर एक्शन ले सकती है, उसको सप्लाई ट्रीट कर सकती है और उसके ऊपर आपको टैक्स देना पड़ेगा, इंटरेस्ट और पेनल्टी भी लग सकती है। उसके बाद में नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट ये तो हुआ आपको अकाउंट्स किस टाइप के मेंटेन करने हैं, जो जो आपको आपके बिजनेस को अप्लीकेबल है तो इस टाइप के अकाउंट्स आपको मेंटेन करने पड़ेंगे। दूसरा रिकॉर्ड्स एंड डॉक्यूमेंट्स, ओके, तो अंडर एज पर सीजीएसटी रूल जैसे गुड्स एंड सर्विसेज इंपोर्टेड और एक्सपोर्टेड, इसके रिकॉर्ड्स आपको प्रॉपरली मेंटेन करने हैं। ओके, तो पहला कंप्लीट हुआ, टिक करो, पहला कंप्लीट हुआ कि गुड्स इंपोर्टेड एक्सपोर्टेड, ओके, तो उसके record. Supplies attracting payment of tax under RCM along with relevant document like invoice, invoices, challan, credit note, debit note, voucher. Okay, अगर कोई टैक्स आप आरसीएम में पे कर रहे हो तो उसके प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन करो। ओके, साथ साथ में सारे invoices, debit note, credit note, vouchers, इसके डॉक्यूमेंट्स आपको मेंटेन करने पड़ेंगे। उसके बाद में advances received, paid, adjusted, advance के भी, क्योंकि ठीक है सप्लाई ऑफ गुड्स के केस में एडवांस पे टीओएस नहीं आता है, पर सप्लाई ऑफ सर्विस के केस में तो एडवांस पे टीओएस आता है। तो अगर एडवांस के आपको एडवांसेस मिलते हैं, कितना रिसीव हुआ, ओके, कितना एडजस्ट हो गया, ओके, ये सारा रिकॉर्ड्स आपको या डॉक्यूमेंट्स आपको मेंटेन करने पड़ेंगे। Now next, required to keep particular of name, complete address of the supplier, recipient and premises where goods are stored. इसके भी आपको रिकॉर्ड्स मेंटेन करने पड़ेंगे। तो ये था बेटा कि किस टाइप के अकाउंट्स मेंटेन करना है, किस टाइप के रिकॉर्ड्स या डॉक्यूमेंट्स मेंटेन करना है। जनरली सारे रजिस्टर्ड पर्सन को यहाँ पे मेंटेन करना पड़ता है। ये तो हुआ जनरली आपको क्या करना पड़ेगा एज पर सेक्शन 35(1।
ओके, अब कुछ हम देखते हैं स्पेशल केसेस। गवर्नमेंट ने बाय रूल कुछ स्पेशल केसेस कवर किए कि in addition to this general records and documents उनको स्पेशली कुछ और ओके यहाँ पे रिकॉर्ड्स या डॉक्यूमेंट्स मेंटेन करने पड़ेंगे। तो चलिए देख लेते हैं स्पेशल केसेस में कौन सा। ओके, यहाँ पे ख्याल रखना जब भी मैं वर्ड पी यूज करूंगा मतलब एवरी प्रिंसिपल। अब, अ, रूल 5611, रूल 5611 बात करता है एजेंट। एजेंट को ऐसा राउंड करो, एजेंट अगर आप अगर एजेंट हो गए तो आपको इन एडिशन टू आपके जो जनरल रिकॉर्ड्स ऊपर दिए वो तो आपको मेंटेन करना पड़ेगा, पर इन एडिशन टू आपको कुछ एडिशनल रिकॉर्ड्स मेंटेन करना पड़ेगा। कौन कौन से? The particulars of authorization received from each principal, okay, to uh, particulars of authorization received for each principal to okay receive और सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज। ओके, अगर आप बाइंग एजेंट हो गए तो बाइंग एजेंट और यहाँ पे बाइंग एजेंट में आपको प्रिंसिपल के बिहाफ पे गुड्स रिसीव करना है तो उसका स्पेशल ऑथराइजेशन आपका लगेगा, उस प्रिंसिपल से ऑथराइजेशन लगेगा। या आप सेलिंग एजेंट हो गए और आपको सप्लाई करना है गुड्स और services, okay, on the behalf of principal, तो उसका भी ऑथराइजेशन लगेगा। अब मैं आपका ध्यान एक वर्ड पे लाना चाहूंगा और वो है ईच प्रिंसिपल। ओके, हो सकता है कि आपने एजेंसी 5 कंपनीज की ली हो, ओके, 5 कंपनी की एजेंसी ली हो, ओके, या भाई ये कंपनी की भी एजेंसी है, ये कंपनी की भी एजेंसी है, ये कंपनी की भी एजेंसी है, तो ऐसे केस में ईच प्रिंसिपल का ऑथराइजेशन लाना आपको जरूरी है। उसके बाद में next, descriptive value and quantity of goods और services received on the behalf of principal. कभी-कभी क्या होता है कि मैं अपना भी बिजनेस करता हूं और मैं एज ए एजेंसी भी बिजनेस करता हूं, तो अगर आप एज ए एजेंट बिजनेस कर रहे हो तो आपको पूरा डिस्क्रिप्शन लिखना है, description of value, quantity of goods और services received on the behalf of principal. अगर आप यहाँ पे ओके वो बन, अ, अ, आपने जो गुड्स रिसीव किया प्रिंसिपल से उसका पूरा डिटेल, जो आपने प्रिंसिपल के बिहाफ पे सप्लाई किया उसका पूरा डिटेल्स, उसकी value and quantity, details of accounts furnish to principal. Okay, principal को कौन सा डिटेल्स आपको प्रोवाइड करना है उसके पूरे अकाउंट्स आपको मेंटेन करने पड़ेंगे। टैक्स पेड ऑन रिसिप्ट और supply of goods on the behalf of principal. Okay, हाँ, गुड्स अगर आप बाइंग एजेंट हो, अगर आप बाइंग एजेंट हो तो वो केस में प्रिंसिपल के बिहाफ पे कितना टैक्स दिया, आप सेलिंग एजेंट हो तो प्रिंसिपल के बिहाफ पे कितना टैक्स दिया, इसके भी रिकॉर्ड्स आपको प्रॉपरली मेंटेन करने पड़ेंगे। तो अगर आप एजेंट हो तो ये in addition to general records आपको ये सारे एडिशनल रिकॉर्ड्स मेंटेन करने पड़ेंगे। I hope you understood. Understood अगर समझ गया होगा तो ए टाइप कीजिएगा, एजेंट का हमारा हो गया। ओके, उसके बाद में रिकॉर्ड्स भी maintained by manufacturer. Okay, in addition to this general record, ये तो सारे जनरल रिकॉर्ड्स मैन्युफैक्चरर को, सर्विस प्रोवाइडर, ट्रेडर हो, ओके, ये तो मेंटेन करने ही पड़ेंगे। इन एडिशन टू दैट अगर आप मैन्युफैक्चरर हो तो monthly production account showing quantity of raw material, और services use in the manufacture. मैं एक वर्ड पे आपका ध्यान लाना चाहूंगा, मंथली प्रोडक्शन अकाउंट आपको मेंटेन करना है, और यही बहुत बड़ी गड़बड़ हो रही है। बहुत सारे मेरे ऐसे क्लाइंट है कि जो यहाँ पे ओके मंथली बेसिस पे production account, specially small industry, जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है वो मंथली बेसिस पे अकाउंट मेंटेन नहीं करती। और मैं यही कहता हूँ कि क्या कर रहे हो यार, रूल 56 टू 12 ये कहता है कि मंथली बेसिस पे आपका प्रोडक्शन अकाउंट जिसमें क्लियर कितना रॉ मटेरियल आया, कितनी सर्विसेज यूज हुई इन the manufacture, ये आपको मेंटेन करना है। तो बहुत से लोग क्वार्टरली बेसिस पे मेंटेन करते हैं, हाफ ईयरली बेसिस पे मेंटेन करते हैं। मैंने, मैं उनको डराता हूँ बहुत सी बार, मैं कहता हूँ कि एक आधी बार स्क्रूटिनी होगी ना तुम्हारी तो लग जाएगी वाट तुम्हारी। ओके, तो ऐसे केस में मंथली बेसिस पे करो यार, नहीं तो सामने वाला, तुम कितने भी जेन्युइनली मेंटेन कर रहे होगे पर सामने वाला रूल 56 12 का एक्शन लेके बोलेगा कि तुम मंथली बेसिस पे नहीं मेंटेन कर रहे, हम तो एक्शन ले लेंगे तेरे अगेंस्ट में। तो ख्याल रहे यहाँ पे मंथली बेसिस पे आपको प्रोडक्शन अकाउंट मेंटेन करना है। साथ साथ में अगर आप मैन्युफैक्चरर होगे तो quantitative details of goods manufacture, waste और बाय प्रोडक्ट का भी आपको डिटेल मेंटेन करना है, वेस्ट और बाय प्रोडक्ट का भी डिटेल मेंटेन करना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पे ओके सप्लायर ऑफ सर्विस हो गया तो in addition to general account, okay आप अगर सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो तो कुछ और चीजें आपको मेंटेन करना पड़ेगा। क्या? Quantitative details of goods use in the provision of service. अगर आप सर्विस प्रोवाइडर हो, समझ लो vsmartacademy training coaching service दे रहा है, तो vsmartacademy को ये तो जनरल रिकॉर्ड्स वो जो मेंटेन कर रहा है अबाउट ओके स्टॉक, यहाँ पे इनवर्ड आउटवर्ड ऑफ सर्विसेज, उसके बाद में आईटीसी, अदर पर्टिकुलर, ये, ये जो रिकॉर्ड्स है एक्सेट्रा, ठीक है। लेकिन सर्विस प्रोवाइडर को स्पेशली कि अगर वो गुड्स परचेस कर रहे हैं तो कितना गुड्स सर्विस में यूज हो रहा है, इसके रिकॉर्ड उनको मेंटेन करना पड़ेगा। Details of input service, details of service supplies, ये सारे records in addition to general records उनको मेंटेन करने पड़ेंगे। अगर आप वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर हो, वेरी इंपॉर्टेंट, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट मतलब क्या? वर्क्स वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन क्लियरली दिया है सेक्शन 2 में। वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट मतलब construction, erection, installation, renovation, repairs and etcetera carried out on immovable property. आप इमूवेबल प्रॉपर्टी पे कैरी आउट कर रहे हो, which involve a transfer of title in goods, जिसमें गुड्स भी है। याद करो हमने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन सप्लाई टॉपिक में देखी होगी, अगर, अ, सप्लाई टॉपिक में देखी थी। अगर आप वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर हो, come on come on come on, आप वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर हो तो वो केस में आपको कुछ एडिशनल चीजें मेंटेन करनी पड़ेगी। कौन सी? Name and address of person on whose behalf works contract is executed. Okay, और ये ईच कॉन्ट्रैक्ट वाइज मेंटेन करना पड़ेगा। आपके पास अगर 5 वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट चालू है तो 5 वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के अलग-अलग रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा, जिसमें name and address okay of the person on whose behalf work contract is executed, description, value and quantity of goods and service received for each works contract. आपके अगर 5 वर्क कॉन्ट्रैक्ट है तो सबके रिकॉर्ड्स अलग रखो। ओके, हर वर्क कॉन्ट्रैक्ट के लिए कितना, कौन सा गुड्स आई, कौन सी सर्विस आई, उसकी वैल्यू कितनी है, उसका डिस्क्रिप्शन, उसकी क्वांटिटी कितनी है, आपको each works contract wise maintain करना पड़ेगा। उसके बाद में description, value and quantity of goods and services utilise for each works contract and details of payment received for each works contract and name and address of the suppliers. Okay, मैं अब आपको ये बात बता दूं, यहां पे बहुत सी बार कंस्ट्रक्शन सेक्टर में ओके कॉन्ट्रैक्टर से मिस्टेक हो जाती है। कॉन्ट्रैक्टर जो है आपको सच बता दूं तो कॉन्ट्रैक्टर जो है, ओके, अब गुड्स लमसम में खरीद लेता है, समझ लो उसके चार वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट चालू है और उसको सीमेंट खरीदना है, खरीद लिया सीमेंट चार वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के लिए, ओके ठीक है, एक इनवॉइस में खरीद लिया होगा, लेकिन उसको बाइफर्केट करना पड़ता है। ओके, हर ईच वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के लिए डिस्क्रिप्शन क्या है, वैल्यू क्या है, कितनी क्वांटिटी गुड्स खरीदा, सर्विस खरीदा, ओके कितना यूटिलाइज किया, ये सारा अपोर्शनमेंट उसको करना पड़ेगा एज पर रूल फिफ्टी, फिफ्टी सिक्स फोर्टीन, ये कंपलसरी है। ओके, वो ऐसा लमसम नहीं बता सकता है कि मेरे चार वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट है टोटल इतना खरीदा, नहीं, ईच वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट वाइज उसको ये क्लासीफाई करना पड़ेगा। ओके, हर कॉन्ट्रैक्ट का पेमेंट कितना मिला, ओके क्यों, क्योंकि इसमें कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस है, कंटिन्यूअस सप्लाई सर्विस में इवेंट बेस आपका, ओके कंटिन्यूअस सप्लाई सर्विस में इवेंट बेस जो है आपका टैक्स लग सकता है, कंप्लीशन ऑफ इवेंट पे ओके आपका यहाँ पे टीओएस आ सकता है, इनवॉइस इशू करना पड़ता है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको ईच वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट वाइज सारी डिटेल्स मेंटेन करनी है। ये समझा क्या बेटा? अगर समझा होगा तो डब्ल्यू सी टाइप कीजिएगा। ओके, उसके बाद में C and F agent, okay C and F agent के लिए रूल 5617 कहता है कि अगर आप क्लियरिंग एंड फॉरवर्डिंग एजेंट्स हो, अंडरलाइन, अगर आप क्लियरिंग एंड फॉरवर्डिंग एजेंट्स हो तो वो सिचुएशन में ध्यान से सुनिएगा, हाँ, अगर आप सी एंड एफ एजेंट हो तो वो केस में आपको true and correct records of goods handled on the behalf of registered person. Okay, कुछ नहीं, सी एंड एफ एजेंट जो है क्या है, वो यहाँ पे रजिस्टर्ड पर्सन से गुड्स लेते हैं, उसको क्लियरिंग करते हैं और कस्टमर तक फॉरवर्डिंग करते हैं। तो सी एंड एफ एजेंट हो गए तो आपको true and correct record maintain करने हैं, हर रजिस्टर्ड पर्सन के कितने गुड्स आपने उठाए, कितने फॉरवर्डिंग किए, कितने आपने कस्टमर को दिए, and produce the details as required by proper officer. और ऑफिसर जब भी आपसे डिटेल्स मांगेगा तो वो डिटेल्स आपको प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो ये हमने देखा बेटा यहाँ पे चार्ट। ओके, तो ये जो हमने देखा बेटा चार्ट, और ये चार्ट हमने देखा रिगार्डिंग टू कि रजिस्टर्ड पर्सन हो गए तो जनरल रिकॉर्ड्स क्या है, स्पेशल हर केसेस में आपको किस टाइप के रिकॉर्ड्स मेंटेन करने हैं, ठीक है। अब आते हैं okay section 35(2), okay 35(2 read with rule 48, warehouse owner और ट्रांसपोर्टर पे इन्होंने क्या लायबिलिटी डाली है। अगर आप okay owner operator of godown warehouse हो, ओके समझ लो आपका आप, मतलब आप सिर्फ वेयर हाउसिंग सर्विस देते हो, गोडाउन है एक्सेट्रा है और ये देते हो, और आपने जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लिया है, हाँ आप ले सकते हो कि आप अगर वेयर हाउसिंग सर्विस दे रहे हो, गोडाउन सर्विस दे रहे हो तो आप जीएसटी में रजिस्ट्रेशन ले रहे हो, आप रजिस्टर्ड हो या आप अनरजिस्टर्ड हो। अब एक बात बता देता हूँ, आप रजिस्टर्ड हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप अनरजिस्टर्ड हो और वेयर हाउस चला रहे हो तो आपको जीएसटी में यूनिक Enrollment Number लेना पड़ता है, वेरी इंपॉर्टेंट, स्टार करो। अगर वेयर हाउस कीपर अनरजिस्टर्ड है तो उसको एक स्पेशल नंबर जनरेट करना पड़ता है जिसका नाम है यूईएन। ओके, यूआईएन नहीं, यूआईएन नहीं, वो अलग है, यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर, ये है यूईएन।
यूईएन ये आपको जनरेट करना पड़ता है। ओके, क्योंकि आपका डेटा गवर्नमेंट के पास होना जरूरी है, स्पेशली जब आप जीएसटी नॉन पेड गुड्स अपने वेयरहाउस में रखते हो। ओके, उसके बाद में अगर आप वेयरहाउस कीपर हो तो शैल 35(2 क्या कहता है, 35(2 ये कहता है shall maintain records of consignor, consignee and other relevant details of the goods in such manner as prescribed. मतलब क्या, आपको कंसाइनर, कंसाइनी और जो भी गुड्स के रिकॉर्ड है नीचे जो रूल 58(4 में दिए है, ओके, इसके हिसाब से आपको रिकॉर्ड मेंटेन करने पड़ेंगे कि भाई कौन से कंसाइनर ने गुड्स रखा, कौन से कंसाइनी का गुड्स है, ओके, और गुड्स की सारी डिटेल्स अभी मैं नीचे रूल में पढ़ाऊंगा, इस रूल के हिसाब से आपको गुड्स की सारी डिटेल्स देनी पड़ेगी। रूल 58(4 कहता है अगर आप वेयरहाउस कीपर हो तो maintain books of account with respect to the period for which particular goods remains in a warehouse. कितने पीरियड तक अंडरलाइन करो, कितने पीरियड तक आपका गुड्स वेयरहाउस में है, उसको प्रॉपर क्लियर क्लैरिटी से होना चाहिए कि गुड्स वेयरहाउस में रखा गया कितने पीरियड तक है, और particulars relating to dispatch, movement and receipt of disposal of such goods. Okay, और जो वेयरहाउस कीपर नॉर्मली रिकॉर्ड रखता है, कितना डिस्पैच हुआ, कितना मूव हुआ, कितना रिसीव हुआ, कितना डिस्पोज हुआ, इसका पूरा डिटेल्स वेयरहाउस, ओके, यहाँ पे वेयरहाउस कीपर या गोडाउन कीपर को रखना पड़ेगा। रूल 58(5 कहता है store the goods in such a manner that they can be identified item wise या owner wise and shall facilitate the physical verification और inspection by proper officer. Okay, ये एक जिम्मेदारी बनती है वेयरहाउस कीपर की कि वो जब अपने वेयरहाउस में गुड्स यहाँ पे स्टोर करता है तो वो ऐसा रखे कि आइटम वाइज ओके ट्रेस करना इजी है, ओनर वाइज ट्रेस करना इजी है, सब मिक्स करके ना रखे। और जब हमारा ऑफिसर उसको फिजिकली वेरीफाई करने आएगा, जब हमारा ऑफिसर फिजिकली वेरीफाई करने आएगा तो उसको पूरी फैसिलिटी आपने देनी चाहिए जो सो that वो इजीली इंस्पेक्ट कर सके और फिजिकली वेरीफाई कर सके। ये तो था बेटा अगर आप ओके ओनर और ऑपरेटर ऑफ गोडाउन या वेयरहाउस हो। Now next, अगर आप ट्रांसपोर्टर हो, ओके, जीटीए सर्विस या रेलवे या बाय एयर आप सर्विसेज दे रहे हो, आप रजिस्टर्ड हो गए और आप अनरजिस्टर्ड हो गए। रजिस्टर्ड हो गए तो अच्छी बात है, अनरजिस्टर्ड है तो भी आपको एक नंबर लेना पड़ता है, वो नंबर होता है unique enrolment number. Okay, underline करना ये ट्रांसपोर्टर को भी है, यूनिक एनरोलमेंट नंबर आपको लेना पड़ेगा। अब 35(2 क्या कहता है, 35(2 कहता है कि अगर आप ट्रांसपोर्टर हो गए तो we shall maintain records. Okay, देखो शैल मेंटेन द रिकॉर्ड्स, चल एक minute, record of consignor and consignee. Okay, transporter भी होगा तो उसको प्रॉपर रिकॉर्ड की कौन से बंदे का गुड्स है, कंसाइनर, कंसाइनी कहां पहुंचाना है, और details of goods, details of goods नीचे दिया है उसको वेर यहाँ पे ट्रांसपोर्टर को गुड्स की भी डिटेल्स मेंटेन करनी पड़ेगी। अगर आप ट्रांसपोर्टर हो तो, अ, रूल 58(4 के हिसाब से shall maintain the records of goods transported, goods transported, delivered, goods stored in transit by him along with okay GST of registered consignor and consignee for each of his branches. Okay, तो, अ, यहाँ ध्यान से सुनिएगा। ओके, ट्रांसपोर्टर को कितना गुड्स ट्रांसपोर्ट किया, डिलीवर्ड किया, कितना गुड्स स्टोर किया, ओके इन ट्रांजिट, और हर रजिस्टर्ड पर्सन जो कंसाइनर या कंसाइनी है उसके ब्रांच वाइज उसको जीएसटी मेंटेन करना पड़ेगा। रूल 58(1 ए कहता है if transporter is registered in more than one state और UT then apply for unique common enrolment number. Okay, for e-way bill, EWB मतलब ई वे बिल।
नाउ ओके, ये कॉन्सेप्ट मैं थोड़ा आपको ई वे बिल में समझाऊँगा, पर बस अभी इतना समझ लो कि आप ट्रांसपोर्टर हो और आपके पास एक से ज्यादा रजिस्ट्रेशन है, आपके पास एक से ज्यादा रजिस्ट्रेशन है तो आपको यूनिक कॉमन एनरोलमेंट नंबर लेना पड़ेगा। ओके, दोनों में डिफरेंस है। यूनिक एनरोलमेंट नंबर मतलब आप जब अनरजिस्टर्ड हो तब यूनिक एनरोलमेंट नंबर है, और आपके पास एक से ज्यादा रजिस्ट्रेशन हो गए, सुनो, आपके पास एक से ज्यादा रजिस्ट्रेशन हो गए तो ई वे बिल फैसिलिटी के लिए, ये क्या होता है ई वे बिल में देखेंगे, ई वे बिल फैसिलिटी के लिए आपको यूनिक कॉमन एनरोलमेंट नंबर यानी सभी रजिस्ट्रेशन का एक कोड जनरेट करना पड़ेगा, यूनिक कॉमन एनरोलमेंट नंबर, और वो ई वे बिल में यूज करने के लिए आपको वो लेना पड़ेगा। तो इस तरह से हमने यहाँ पे देखा गोडाउन, वेयरहाउस कीपर और ट्रांसपोर्टर। ओके, इसके लिए किस टाइप के रिकॉर्ड्स आपको मेंटेन करना है। चलो अब लास्ट आ जाओ। Okay, procedure for maintenance of account. Okay, तो आपका अकाउंट, ओके, रिकॉर्ड आप इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में मेंटेन कर सकते हो। देखो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में मेंटेन कर सकते हो, प्रॉपर बैकअप आपने ले लेना चाहिए। ओके, हमारे ऑफिसर जब भी मांगेगा तब आपने सारे फाइल्स और उसके पासवर्ड उसको देने चाहिए। ओके, अगर आप मैनुअल रिकॉर्ड मेंटेन कर रहे हो तो उसमें इरे, इरेज और ओवर रिटर्न नहीं होना चाहिए। ओके, मैनुअल रिकॉर्ड में सीरियल रिकॉर्ड्स को सीरियल नंबर होने चाहिए। अब मैनुअल रिकॉर्ड बचेगा, वो सिर्फ दिया है उन्होंने, अब तो सब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हो गया है। ओके, चलिए next, consequence of failure to maintain books of account. अगर आपने, हमने जो ऊपर आपको गाइड किया किस टाइप के रिकॉर्ड्स आपने मेंटेन करने चाहिए और वो आपने अगर मेंटेन नहीं किए, वो आपने मेंटेन नहीं किए तो, अ, जो भी गुड्स आपकी नॉन अकाउंटिंग होगी या सर्विस की नॉन अकाउंटिंग होगी वो डीम सप्लाई मानी जाएगी, उसके ऊपर टैक्स पेबल होगा। मतलब अगर हमारे आपके स्टॉक में ऐसा गुड्स दिखा जिसकी अकाउंटिंग नहीं हुई या आपने कोई ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड की जिसकी अकाउंटिंग नहीं हुई तो वो डीम सप्लाई माना जाएगा और 73 74 जो आगे चैप्टर में मैं पढ़ाऊँगा उसका एक्शन आपके अगेंस्ट में हो जाएगा। ओके, उसका एक्शन आपके अगेंस्ट में हो जाएगा। उसके बाद में retention of account important. Okay, section 36, अभी तक जो भी आप पढ़ रहे थे सेक्शन 35 पढ़ रहे थे, अब सेक्शन 36 क्या कहता है, टिल the expiry of 72 months, ध्यान सुनना, आपको बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करने पड़ेंगे 72 मंथ्स तक, यानी 6 साल। ओके, 6 साल from the due date of furnishing annual return, यानी जो आपकी एनुअल रिटर्न की डेट है वहाँ से 6 साल तक। लेट्स टेक एग्जांपल, ओके, मेरा करंट फाइनेंशियल ईयर है 22-23, तो 22-23 का एनुअल रिटर्न कब जाएगा, 31 दिसंबर 23 को जाएगा। तो ओके, 31 दिसंबर 23 को, और वहाँ से 6 साल, यानी मुझे ओके 22-23 के रिकॉर्ड्स कब तक मेंटेन करके रखने पता है क्या, ओके 31 दिसंबर 2023 से लेके 6 साल, यानी मुझे यहाँ पे 6 साल अगर मैं लूं तो ओके 6 साल ऐड कर दूँ तो 2029 तक, 22-23 के रिकॉर्ड, 22-23 के रिकॉर्ड 2029 तक मुझे मेंटेन करना है। तो ये 6 साल कब से लिया जाएगा, 31 मार्च से नहीं, जो आपकी एनुअल रिटर्न की डेट थी वहाँ से 6 साल। यानी अगर आपने एनुअल रिटर्न ओके आपने दिया होगा 31 दिसंबर को तो वहां से 6 साल, पहले दिया होगा तो वहां से 6 साल। If subject matter is for appeal or revision, retention shall be later of 1 year of final disposal of appeal or 72 months from the date of furnishing, okay, of annual return, तो whichever is later. लेकिन अगर आपने कोई अपील फाइल कर दी होगी तो फिर हो सकता है कि आपका 72 मंथ्स का भी पीरियड यहाँ पे बढ़ सकता है। क्यों? गवर्नमेंट कहती है कि देख भाई तूने अपील फाइल की, अब केस को लग गए 8 साल, तो 8 साल तो तेरे को मेंटेन तो करना ही पड़ेगा 8 साल, प्लस जिस दिन अपील डिस्पोज हुई उसके बाद में भी ओके एटलीस्ट 1 ईयर तुझे रिकॉर्ड मेंटेन करके रखने पड़ेंगे। समझ लो मेरी अपील डिस्पोज हुई 8 साल बाद ऑर्डर आई, तो मुझे और 1 साल यानी 9 साल आपको जो है ओके यहाँ पे ये मेंटेन करके रखना पड़ेगा। ओके, तो अगर अपील मैटर होगा तो one whichever is later, 1 year as final disposal of appeal और रिवीजन और 72 months from the date of furnishing annual return whichever is later. तो now in this way we have completed this यहाँ पे complete chart of accounts and records. Done, yes और नो? चलिए, वैसे देखा जाए तो मैंने सारे सेक्शंस इसमें कवर कर लिया है, पर मैं थोड़ा आपको कनेक्ट कर दूंगा बुक के साथ तो फटाफट हो जाएगा। सबसे पहले तो अप्लीकेंट कौन होना चाहिए एडवांस रूलिंग। एक एग्जांपल लेते हैं vsmartacademy का। vsmartacademy जो है, मैं जा रहा हूँ एडवांस रूलिंग में, मैं 10,000 में कोर्स प्रोवाइड करता हूँ जिसमें 3,000 की बुक्स प्रोवाइड करता हूँ, और मेरे हिसाब से बुक्स पे जीएसटी नहीं आना चाहिए और यहाँ पे 7,000 पे ही जीएसटी आना चाहिए। ओके, अब आप कहोगे सर ये तो बहुत क्लियर है, कंपोजिट सप्लाई है, तो ठीक है ना, तभी मैं एडवांस रूलिंग लेना चाहता हूँ और मैं अप्लीकेंट हूँ। तो अप्लीकेंट कौन हो सकता है? सेक्शन 95, सेक्शन 95 कहता है कि अप्लीकेंट रजिस्टर्ड पर्सन होगा, यहाँ पी मतलब पर्सन, रजिस्टर्ड पर्सन होगा, ओके, और, और डिजायरस टू ऑब्टेन रजिस्ट्रेशन यानी अनरजिस्टर्ड पर्सन भी होगा तो वो भी एडवांस रूलिंग ले सकता है, जो अभी अभी हमने पढ़ा। ओके, कौन कौन से मैटर पे आप एडवांस रूलिंग ले सकते हो? तो देखो, मैं एप्लीकेशन फाइल करने वाला हूँ, एप्लीकेशन ए आर ए वन में जाएगा, फीस 5000 होगी। ओके, फीस 5000 होगी एडवांस रूलिंग की, सस्ते में मस्त काम हो जाएगा। ओके, यानी गवर्नमेंट से भी मिल गई एडवांस रूलिंग, सस्ते में रियली मस्त काम हो जाएगा, गवर्नमेंट से एडवांस रूलिंग मिल जाएगी। अब सेक्शन 96 कहता है एडवांस रूलिंग ये जो अथॉरिटी है, ओके, ये स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल में रहेगी, मतलब एवरी स्टेट वाइज रहेगा और advance ruling authority state wise दिया जाएगा और नो डाउट इसकी रिपोर्टिंग फाइनेंस मिनिस्टर के पास रहेगी। तो यहाँ पे अगेन आई रिपीट, ये स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में बनाया जाएगा और ओके यहाँ पे जहाँ तक देखा जाए तो रिपोर्टिंग फाइनेंस मिनिस्टर के पास रहेगी। तो अगर आप देखते हो तो 96, 96 क्या कहता है, पढ़ो मेरे साथ, ए ए आर और ट्रिपल ए आर मतलब अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग या authority appellate authority of advance ruling, okay, constitute under the S G S T act, ये S G S T act में अंडर बनाई जाएगी, shall be A R triple A R respectively for the that state और UT under C G S T act also.
Government shall appoint the officers not below the rank of joint commissioner as a member of AR. ठीक है, तो जहाँ तक है ए आर का अपॉइंटमेंट कैसे होगा, ट्रिपल ए आर का अपॉइंटमेंट कैसे होगा, वो उसमें दिया है। नेक्स्ट सेक्शन 97 अगर हम देखेंगे तो आपका पाँच हज़ार रुपये का फीस रहेगा, आपको एप्लीकेशन फाइल करना पड़ेगा। एप्लीकेशन ए, अ, अ, यहाँ पे एडवांस रूलिंग का एप्लीकेशन आपको ए ए आर के पास फाइल करना पड़ेगा। कौन से मैटर पे आप एडवांस रूलिंग ले सकते हो? ओके, ये कौन से मैटर पे आप एडवांस रूलिंग ले सकते हो? चलो चार्ट में आ जाओ, चार्ट से लिंक कर देता हूँ। तो अब वो क्या कहते हैं कि कौन से मैटर पे आप एडवांस रूलिंग ले सकते हो, प्रोसीजर देख लेना। अप्लीकेंट हो गया, स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में फॉर्म किया जाएगा। दूसरी बात, रिपोर्टिंग फाइनेंस मिनिस्टर को जाती है। Next application A R A one, okay, मतलब एडवांस रूलिंग अथॉरिटी वन, फीस पाँच हज़ार रहेगी, ये न, देख लिया। अब ये वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन-कौन से मैटर पे एडवांस रूलिंग होगी। Section 97 question of advance ruling, okay, ये सेक्शन 97 में बुक में आप देखो, मैं इधर चार्ट में भी पढ़ा रहा हूँ, चार्ट आपके पास होगी तो हम साथ-साथ में कवर कर रहे हैं, ठीक है, मैं बुक में फिर से रिपीट नहीं करूँगा। पहला क्लासिफिकेशन मैटर, अगर आपका क्लासिफिकेशन ऑफ एनी गुड्स और सर्विस, समझ लो आपका सप्लाई गुड्स में जाएगा या सर्विस में जाएगा, बंडल सप्लाई है, what is the principal supply, highest rate supply, confusion है, एम्बिग्यूटी है, तो आप अपने गुड्स के क्लासिफिकेशन के लिए, सर्विस के क्लासिफिकेशन के लिए आप एडवांस रूलिंग अथॉरिटी के पास जा सकते हो। दूसरा, अप्लीकेबिलिटी ऑफ एनी नोटिफिकेशन, कोई एग्जम्पशन नोटिफिकेशन है, कोई प्रोसीजरल नोटिफिकेशन है, क्या वो एग्जम्पशन नोटिफिकेशन आपको अप्लीकेबल होगा कि नहीं होगा, इससे रिलेटेड कंफ्यूजन है। कोई एजुकेशनल सेक्टर का एग्जम्पशन नोटिफिकेशन आया है, आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हो कि नहीं हो, कंफ्यूजन है। ओके, ऑनलाइन कोर्सेस अप्लाई करते हो, वो आएगा कि नहीं आएगा, कंफ्यूजन है। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को, फॉरेन इंस्टीट्यूशन है, कंफ्यूजन है, तो ऐसे केस में उससे रिलेटेड आप एडवांस रूलिंग ले सकते हो। तो अप्लीकेबिलिटी ऑफ एग्जम्पशन नोटिफिकेशन आप ले सकते हो। Next, determination of time of supply and value of supply, अगर आपको टीओएस से रिलेटेड होगा, सेक्शन 12, सेक्शन 13, सेक्शन 14, या place of supply section 10, 11, 12 and 13, 14, तो प्लेस ऑफ सप्लाई से रिलेटेड अगर आपको एडवांस रूलिंग लेनी है तो आप ले सकते हो। उसके बाद में आईटीसी से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो सबसे ज़्यादा अभी एडवांस रूलिंग ली जा रही है, आईटीसी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो गया और आपको कंफ्यूजन है कि क्रेडिट मिलेंगे नहीं मिलेंगे, ब्लॉक क्रेडिट रहेंगे या नहीं रहेंगे, तो आप आईटीसी मैटर से रिलेटेड एडवांस रूलिंग ले सकते हो। उसके बाद में determination of liability to pay tax, आपके ऊपर लाइबिलिटी आएगी नहीं आएगी, टैक्स लाइबिलिटी हो आएगा या नहीं आएगा, फॉरवर्ड चार्ज है या रिवर्स चार्ज है, इससे रिलेटेड एडवांस रूलिंग चाहिए तो आप एडवांस रूलिंग ले सकते हो। Whether applicant required to registered and not, section 22, 23, 24, normal register, threshold registration, 23 या 24 में कंपलसरी रजिस्ट्रेशन, तो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा, इससे रिलेटेड भी आप एडवांस रूलिंग ले सकते हो। और last, whether any particular things is a supply of goods और नॉट, सप्लाई है या नहीं है, यानी सेक्शन 7, ओके, सेक्शन 7, ओके, सेक्शन 7 पर भी आप एडवांस रूलिंग ले सकते हो। तो इतने मैटर दिए, कौन कौन से मैटर दिए लर्न करना पड़ेगा। आपके नोट्स में भी आप हाईलाइट कर दो, जस्ट मिनट बेटा, आपके नोट्स में भी आप हाईलाइट कर दो यहाँ पे।
कौन कौन से मैटर पे एडवांस रूलिंग मिल सकती है, ठीक है। अब यहाँ पे, अ, अगर आप देखोगे तो ये हमने देखा कि ये सारे मैटर्स हैं जिस पे एडवांस रूलिंग चार्ट में कवर कर लिया मैंने। ये आपको याद रखना है कि कौन से मैटर पे एडवांस रूलिंग नहीं मिलती है जो ऊपर के लिस्ट में नहीं कवर्ड है। On following matters advance ruling is not available. Determination of place of supply, POS, क्योंकि क्या होता है, प्लेस ऑफ सप्लाई इंटरस्टेट की बात है और एडवांस रूलिंग अथॉरिटी स्टेट के अंडर में काम करती है, क्योंकि सेक्शन 96 कहता है, अगर आपको याद होगा तो ये स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में इस स्टेट में फॉर्म होती है। तो एडवांस रूलिंग अथॉरिटी के पास ये पावर नहीं है कि वो इंटर स्टेट का मैटर डिसाइड करे। ओके, तो, अ, टाइम ऑफ सप्लाई और सॉरी मैंने प्लेस ऑफ सप्लाई नहीं, value of supply, time of supply और वैल्यू ऑफ सप्लाई, ओके, यानी सेक्शन 15, इसके ऊपर वो एडवांस रूलिंग ले सकते हैं। लेकिन मैटर अगर प्लेस ऑफ सप्लाई का होगा तो वो एडवांस रूलिंग नहीं दे सकते। टाइम ऑफ सप्लाई और वैल्यू ऑफ सप्लाई पे एडवांस रूलिंग दे सकते हैं। तो प्लेस ऑफ सप्लाई अगर आप पूरी लिस्ट देखते हो तो ना क्लासिफिकेशन में आता है, ना अप्लीकेबिलिटी ऑफ नोटिफिकेशन में आता है, ना टाइम और वैल्यू ऑफ सप्लाई, ना आईटीसी में, ना लायबिलिटी टू पे टैक्स, ना रजिस्टर्ड में, ना सप्लाई में आता है। हाँ, इंस्टीट्यूट का ये मानना है कि लास्ट वाला clause, okay, particular thing is a supply और नॉट, या लायबिलिटी टू पे टैक्स और नॉट, इसमें प्लेस ऑफ सप्लाई आ सकता है। ये इंस्टीट्यूट ने भी ये अपना ओपिनियन दिया है। ओके, लेकिन यहाँ पे मैं आपको कह देता हूँ, एग्जाम में आपको क्लियरली लिखना है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे सीबीआईसी ट्वीट आया था और सीबीआईसी ट्वीट ने कहा कि नहीं, प्लेस ऑफ सप्लाई का मैटर एडवांस रूलिंग के पास नहीं जा सकता। ओके, प्लेस ऑफ सप्लाई का मैटर एडवांस रूलिंग के पास नहीं जा सकता, ठीक है। तो आपको एग्जाम में ये लिखना है। दूसरा, प्रोसीजरल एस्पेक्ट्स हो गए, लाइक ई वे बिल होगा, रिटर्न होगा, डॉक्यूमेंट होगा, नहीं दिया, रजिस्ट्रेशन का दिया है, पर e way bill, return, document, invoice, इससे रिलेटेड कंफ्यूजन होगा तो आप एडवांस रूलिंग में नहीं जा सकते। तो मेरा मैटर है, जैसे मैं वी स्मार्ट का हूँ, मेरा मैटर है क्लासिफिकेशन का, कि भाई ये बुक्स क्या करूँ, कंपोजिट सप्लाई में लूँ या सेपरेट एजुकेशनल बुक्स में क्लासीफाई करूँ। ओके, तो यहाँ पे मैं मेरा मैटर एप्लीकेशन में डाल रहा हूँ। ये समझा क्या बेटा? ओके, ये समझा होगा तो पीओएस टाइप करो। पीओएस का मैटर सीबीआईसी का ट्वीट है कि नहीं जाएगा एडवांस रूलिंग के पास। हाँ, हमारे इंस्टीट्यूट ने मटेरियल में ये ओपिनियन लिया है और वो भी कहा है कि ये इंस्टीट्यूट का ओपिनियन है, अभी तक लॉ क्लियर नहीं उसके बारे में कि भाई liability to pay tax nothing but place of supply का मैटर है या सप्लाई प्लेस ऑफ सप्लाई का मैटर है, तो जाना चाहिए, पर इंस्टीट्यूट भी इसके ऊपर कंफर्म नहीं है। ये क्लियर है प्लेस ऑफ सप्लाई का। चलो अब मैं एप्लीकेशन फाइल कर रहा हूँ। एप्लीकेशन फाइल करने के बाद सेक्शन 98, ओके, सेक्शन 98 पे आते हैं। सेक्शन 98 क्या कहता है? सेक्शन 98 कहता है कि एप्लीकेशन फाइल करते वक्त एडवांस रूलिंग अथॉरिटी, जिसे हम यानी अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग, पहली अथॉरिटी एआर कहेंगे। ये एआर में दो मेंबर होता है, एक सेंट्रल का होता है टीएम, टीएम मतलब टेक्निकल मेंबर, यहाँ पे टीएम मतलब टेक्निकल मेंबर, और एक स्टेट का टेक्निकल मेंबर होता है, ठीक है। तो जब आप फाइल करते हो एप्लीकेशन तो सेक्शन 98 कहता है कि आपका एप्लीकेशन एडमिट भी हो सकता है या रिजेक्ट भी हो सकता है।
ओके, एडमिट भी हो सकता है या रिजेक्ट भी हो सकता है। रिजेक्ट अगर हो गया तो अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दिया जाएगा, और एडमिट हो गया तो यहाँ पे ये नोट थोड़ी याद रखो, ये नोट यहाँ पे दी गई है। नोट कहती है application shall not be admitted, very important question आ सकता है इसके ऊपर छोटा सा। Okay, application shall not be admitted question if question raised in the application is already pending, already pending और decided in any proceeding of the applicant. मतलब आपका जो क्वेश्चन है वो ऑलरेडी अथॉरिटी के पास पेंडिंग हो गया, या फिर आपका जो क्वेश्चन है ऑलरेडी कोर्ट ने डिसाइड किया हुआ है, कोर्ट ने डिसाइड किया हुआ है, तो फिर एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं होता है। जैसे <clears throat> अब already pending with the adjudicating authority का मतलब क्या, मतलब ये है कि समझ लो मेरा एक रजिस्टर्ड ऑफिस पुणे में, दूसरा रजिस्टर्ड ऑफिस दिल्ली में है। ओके, पुणे में भी है, दूसरा रजिस्टर्ड ऑफिस मेरा कहाँ पे है, दिल्ली में भी है। तो पुणे में मेरा जो रजिस्टर्ड ऑफिस है, ध्यान से सुनिएगा, पुणे में मेरा जो रजिस्टर्ड ऑफिस है और दिल्ली में, तो दिल्ली, दिल्ली में यहाँ पे मेरे अगेंस्ट में एडजुडिकेशन चालू हो गया। मैंने बुक्स को नहीं बताया, ओके, और मैंने सेवन थाउजेंड पे जीएसटी दिया, थ्री थाउजेंड बुक्स पे जीएसटी नहीं दिया। दिल्ली में मेरे अगेंस्ट में शो कॉज नोटिस आ गई, प्रोसीडिंग इनिशिएट हो गई, आई रिपीट प्रोसीडिंग इनिशिएट हो गई, शो कॉज नोटिस आ गई और इंक्वायरी चालू हो गई। ओके, पर महाराष्ट्र में अभी तक नोटिस नहीं लगी है, पर दिल्ली वाले कमिश्नर ने प्रोसीडिंग ले लिया। मेरी ब्रांच थी, मेरी ब्रांच थी, प्रोसीडिंग चालू हो गई। तो ऐसे केस में मैंने क्या सोचा, एक काम करते हैं यार, दिल्ली में तो केस लग गई है, प्रोसीडिंग चालू हो गई है, एक काम करता हूँ मैं जो है यहाँ पे महाराष्ट्र में एडवांस रूलिंग डाल देता हूँ। अगर महाराष्ट्र की एडवांस रूलिंग आ गई तो एटलीस्ट मैं महाराष्ट्र में तो बच जाऊँगा, क्योंकि एडवांस रूलिंग अथॉरिटी का डिसीजन उसी स्टेट में लगता है जिस स्टेट में दी गई। तो मैंने महाराष्ट्र में या बाकी अदर स्टेट में एडवांस रूलिंग डाल दी कि चलो भाई यहाँ तो बच जाएँगे, दिल्ली का देखेंगे बाद में। लेकिन अब लॉ क्या कहता है, लॉ कहता है कि अगर आपकी केस ऑलरेडी पेंडिंग में आ गई, मतलब आपके केस में नोटिस आ चुकी है, कोई भी पूरे इंडिया में कहीं पे भी, दिल्ली में आ चुकी थी, तो फिर अब, अब कोई भी कहीं पे भी जगह आपका एप्लीकेशन एडमिट नहीं होगा। इसलिए एडवांस रूलिंग अथॉरिटी ऑनलाइन चेक करती है कि आपके अगेंस्ट में प्रोसीडिंग आई कि नहीं आई। ओके, अब, अब कहीं नहीं होगा क्योंकि प्रोसीडिंग इनिशिएट हो गई। प्रोसीडिंग इनिशिएट होने के पहले अगर आप डालते तो शायद एक्सेप्ट हो सकता था, लेकिन प्रोसीडिंग इनिशिएट हो गई क्योंकि फिर तो कोई भी ऐसा करेगा, एक जगह हुई तो दूसरी जगह एडवांस रूलिंग डाल दो। ओके, देखते हैं क्या होता है, क्योंकि एडवांस रूलिंग अथॉरिटी की ऑर्डर जो है वो बाइंडिंग होता है डिपार्टमेंट पे, तो यहाँ डाल देते हैं। ओके, तो ऐसे केस में जहाँ तक देखा जाए तो advance ruling authority case pending है या decide in any proceeding of the applicants, या ऑलरेडी अप्लीकेंट में कहीं तो भी डिसीजन आ चुका है, कोर्ट का डिसीजन आ चुका है, ऑर्डर आ चुका है, तो फिर ये एक्सेप्ट नहीं करेंगे, एडवांस रूलिंग एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ओके, तो इसके दो मेंबर होते हैं, टेक्निकल मेंबर और एक ओके स्टेट का मेंबर। अब जैसे इनके पास एप्लीकेशन आता है, ये एप्लीकेशन जो है यहाँ पे ये भेजते थे ये भेज देते हैं ओके कंसर्न ऑफिसर या नोडल ऑफिसर, इसको नोडल ऑफिसर भी कहा जाता है। ओके, नोडल ऑफिसर के पास भेज देते हैं कि भाई ओके आप चेक करो कि ऐसा केस कहीं कोर्ट ने डिसाइड तो नहीं किया हुआ है, यानी ये मेंबर खुद भी नहीं देखते, एक स्पेशल ऑफिसर होता है उसके पास भेज देते हैं कि चेक करो कि ऐसा केस कहीं पे कोई कोर्ट ने तो डिसाइड नहीं किया हुआ है इस मैटर पे, या आ, ये कोई अप्लीकेंट के केस में पेंडिंग तो नहीं है, कहीं दिल्ली में या कहीं जगह पेंडिंग तो नहीं है, एक बार चेक कर लो। नोडल ऑफिसर अपना पूरा रिपोर्ट तैयार करता है, ओके, और ये नोडल ऑफिसर अपनी रिपोर्ट फर्निश करता है एआर के पास, रिपोर्ट फर्निश करता है कि ऐसी केस पेंडिंग है, ओके, अप्लीकेंट की दिल्ली में पेंडिंग है, या इससे रिलेटेड ये ये एक सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का जजमेंट आ चुका है। अगर ये इसकी रिपोर्ट आ गई कि जजमेंट आ चुका है तो फिर एडवांस रूलिंग अथॉरिटी जो है वो केस एक्सेप्ट नहीं करेगा, वो एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं कर देगा, वो रिजेक्ट कर देगा। अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देगा कि this your application is similar to this is high court decision और supreme court decision, follow that decision, that's all, rejected, opportunity of being heard, okay आपको दे देगा, ओके वापस कर देगा। I hope you understood. Okay तो वो आपको वापस कर देगा, नहीं तो वो अपना रिपोर्ट देगा कि नहीं ये केस नया केस है, प्राइमा फैसी केस है, अभी तक इस कोई कोर्ट का डिसीजन नहीं है और अप्लीकेंट के केस में भी कोई केस पेंडिंग नहीं है, तो फिर एडवांस रूलिंग अथॉरिटी उसका केस एक्सेप्ट कर लेगी। तो भाई साहब ओके वी स्मार्ट का केस एक्सेप्ट हो गया समझ लो, क्योंकि मेरे अगेंस्ट में कोई केस पेंडिंग नहीं है और अभी तक ये एक डिसीजन किसी ने दिया नहीं है। वी स्मार्ट का मेरा ओके कि भाई बुक्स किस में जाएगा, क्या बुक्स का मैं यहाँ पे अलग से जो थ्री थाउजेंड मैं ले रहा हूँ, क्या मैं इसका जीएसटी दूँ या ना दूँ एजुकेशनल बुक का, तो चले गया वो उसमें। ओके तो सेक्शन 98 पढ़ लेते हैं। तो अब आप साथ साथ में नोट्स में आ जाओ। ओके सेक्शन 98 में सबसे पहले तो 97 में फटाफट बुक्स में भी अंडरलाइन कर दो, कहाँ का advance ruling, classification, notification, time and value of supply, ITC, liability to tax, registration and whether your is supply और नॉट. प्लेस ऑफ सप्लाई पे आप नहीं ले सकते हो एडवांस रूलिंग, अंडरलाइन कर दो मेरे साथ। उसके बाद में 98 पे आ जाओ। Okay application, send a copy to jurisdictional officer, record बुलाए जाएंगे, आपके रिकॉर्ड एग्जामिन किए जाएंगे और उसके बेस पे आपका आइदर एडमिट होगा या फिर रिजेक्ट होगा। रिजेक्ट होगा तो स्पीकिंग ऑर्डर आपको दिया जाएगा, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दिया जाएगा। पर आपकी केस एडमिट नहीं होगी अगर वो ऑलरेडी पेंडिंग होगी या decided in any proceeding in case of applicant under the provision of this act, तो वो केस एक्सेप्ट नहीं होगी। ओके आई होप ये मैं, मैं अंडरलाइन ही करवाऊंगा क्योंकि मैं क्योंकि पढ़ा रहा हूँ चार्ट से, सिर्फ मैं नोट्स में आपको ये अंडरलाइन करवा रहा हूँ कि मैंने सब कुछ पढ़ा दिया। यस और नो बताओ फटाफट, वापस आ जाओ चार्ट में।
हम्म, वापस आया चार्ट में। चलिए अब क्या होगा कि यहाँ पे <clears throat> ये जो एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो गया, अब ध्यान से देखिएगा, एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो गया। एप्लीकेशन एक्सेप्ट होने के बाद सारी प्रोसीजर यहाँ पे दी है। क्या हो जाता है यहाँ पे आफ्टर एग्जामिनिंग, ध्यान से देखिएगा, after examining material place by the applicants और ऑब्टेन बाय अथॉरिटी। चलिए एडवांस रूलिंग अथॉरिटी सामने है, मैंने अपना मटेरियल दिया, भाई मेरी बुक्स क्यों एजुकेशनल बुक्स में क्लासीफाई होनी चाहिए, कंपोजिट सप्लाई में नहीं होनी चाहिए। मैंने अपने मटेरियल फैक्ट्स प्रोड्यूस किए। मैंने एडवांस रूलिंग अथॉरिटी, दो बेंच बैठे हैं सामने, मैं अपना फैक्ट्स प्रोड्यूस कर रहा हूँ कि सर मेरे बुक्स पे एमआरपी होती है, एमआरपी और सेम बुक्स मार्केट में अवेलेबल है फॉर सेल। ये सेल होता है मेरे वेबसाइट से या बुक सेंटर से। इन शॉर्ट मैं जो स्टूडेंट को दे रहा हूँ क्लास के साथ, वो स्टूडेंट्स को ऑप्शन होता है कि बुक्स ले या ना ले। ओके, प्रेजेंट कर रहा हूँ फैक्ट्स जो भी है वो ऑप्शन होता है। एमआरपी है, मार्केट में अवेलेबल है, सेलेबल है, तो स्टूडेंट इसको खरीदते हैं, वो कोर्स के साथ खरीदते हैं। इसलिए जहाँ तक देखा जाए अगर मेरे बुक पे एमआरपी है और मैं मार्केट में सेलेबल है तो ये books can be sold in the market, तो it should not be a composite supply, it is a separate supply. Okay, अगर ये सेपरेट सप्लाई तो बुक्स पे जीएसटी नहीं आना चाहिए। मैंने अपने मटेरियल फैक्ट्स सारे प्रोड्यूस किए, जो जो जहाँ जहाँ मैं सेल करता हूँ, जो जो बुक सेंटर पे सेल करता हूँ, उनके ओके लेटर्स मेल भी मैंने प्रोड्यूस किए, एफिडेविट्स भी प्रोड्यूस किए। ओके ओके, और ये आ, और मेरे मेरी जुडिशनल अथॉरिटी जो होती है, हाँ, अब मेरे पुणे में मैं जिसके जुडिक्शन में आता हूँ उनको भी एडवांस रूलिंग अथॉरिटी इन्फॉर्म करती है कि भाई तुम्हारे जुडिक्शन से केस आया एडवांस रूलिंग का एक, वो रूलिंग चाहता है और वो रूलिंग वो चाहता है कि भाई बुक्स एजुकेशनल बुक्स में आ रही है और इस पर जीएसटी नहीं आना चाहिए, इस पर आप भी रिपोर्ट दो। हाँ, वो रिपोर्ट मंगवाते हैं, किससे मंगवाते हैं? तो वो रिपोर्ट मेरे जो जुडिशनल ऑफिसर होगा उनको एडवांस रूलिंग अथॉरिटी का लेटर जाता है और वो लेटर जाने के बाद वो मेरे जुडिशनल ऑफिसर से भी रिपोर्ट मंगवाते हैं कि आपके, आपके एरिया का एक vsmartacademy है जिनका एडवांस रूलिंग आया, इस पर आपका क्या रिपोर्ट है वो भी दो। तो now opportunity of being heard दिया जाएगा और फिर बाद में एडवांस रूलिंग आएगी। एडवांस रूलिंग आएगी वो इन राइटिंग रहेगी within 90 days from the date of application. I repeat, within 90 days from the date of application, 90 दिन के अंदर किसी भी हालत में एडवांस रूलिंग आ जाएगी। ठीक है, और ये एडवांस रूलिंग समझ लो एक पहला केस लेते हैं, मेरे फेवर में आ गया और ऑर्डर दे दिया गया कि yes it is not a composite supply, MRP is presented, also available in the shop for sale, therefore it is a separate supply, books पे जीएसटी नहीं आएगा। अरे वाह, मैं तो खुश हो गया, यस मजा आ गया, ओके खुश हो गया, एडवांस रूलिंग का ऑर्डर मेरे अगेंस्ट में आ गया। अब ऑफिसर मुझे टच भी नहीं कर सकता, अगर ऑफिसर एग्री नहीं है तो वो अपील में जाएगा आगे।
आगे अपील में जाएगा, लेकिन मुझे टच भी नहीं कर सकता। तो ठीक है, तो एडवांस रूलिंग अथॉरिटी जो है यहाँ पे ओके आगे मेरे फेवर में आ गई, दूसरा केस मेरे फेवर में नहीं आई। चलो पहला केस ले लेते हैं कि मेरे फेवर में एडवांस रूलिंग आ गई, ठीक है, उसकी एक कॉपी मेरे जुडिशनल ऑफिसर को दे दी जाएगी, मतलब मेरे जुडिशनल ऑफिसर को दे दिया जाएगा कि हमने रूलिंग दे दी, इसके बुक्स पे जीएसटी नहीं लगेगा। भाई मेरा जुडिशनल ऑफिसर मुझे टच भी नहीं कर पाएगा। अब हाँ, उसको जाना है तो आगे अपील में जाना पड़ेगा, और एडवांस रूलिंग के अपील के लिए स्पेशल अथॉरिटी है ट्रिपल ए आर, उसको वहाँ जाना पड़ेगा। और दूसरी कॉपी, एक कॉपी ऑर्डर की मेरे पास आ जाएगी, मैं तो ऑर्डर संभाल के रखूँगा, एक ऑर्डर अप्लीकेंट को आ जाएगी, मैं तो ऑर्डर संभाल के रखूँगा भाई, ओके मेरे फेवर में ऑर्डर आया है। और तीसरा जो नोडल ऑफिसर है उसको भी एक कॉपी चली जाएगी। तो ये एडवांस रूलिंग की कॉपीज तीनों जगह तीन कॉपीज बांटी जाती है, एक मेरा पुणे का जुडिशनल ऑफिसर, दूसरा एक कॉपी मेरे को, और एक कॉपी जो है मेरा ओके इस रूलिंग में बैठाया गया नोडल ऑफिसर, ये जो सारे रिपोर्ट प्रिपेयर कर रहा था। यहाँ तक समझा क्या बेटा? यहाँ तक समझा होगा तो वन टाइप करो, यहाँ तक समझा होगा तो वन टाइप करो। अब देखो आगे क्या करें। अब मेरे फेवर में आया, मेरे फेवर में आएगा तो मैं तो अपील में नहीं जाऊँगा, पर इसका अपील क्या ऑफिसर फाइल कर सकता है? हाँ, इसका अपील कंसर्न ऑफिसर यानी नोडल ऑफिसर या मेरा जुडिशनल ऑफिसर इसका अपील फाइल कर सकता है। कहाँ फाइल कर सकता है? सेकंड अथॉरिटी के पास, और वो अथॉरिटी है appellate authority of advance ruling. Court में नहीं जाएगा, कोर्ट में नहीं जाएगा, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाएगा, इसकी अपीलेबल अथॉरिटी यही है ओके ट्रिपल ए आर, इसके पास ही जाएगा, इसके पास ही जाएगा। और ये जो है ऑफिसर फाइल करेगा, आइदर नोडल ऑफिसर या जुडिशनल ऑफिसर आगे अपील फाइल करेगा सेक्शन हंड्रेड में। या फिर, या फिर ट्रिपल ए आर के पास कैसे जाता है, क्योंकि दो बेंच, दो मेंबर बेंच ही होते हैं। अब इसमें एक मेंबर ने मान, एक मेंबर का मानना है कि ये कंपोजिट सप्लाई नहीं है, दूसरे मेंबर का मानना है कि ये कंपोजिट सप्लाई है। तो ऐसे केस में डिफरेंस इन ओपिनियन है, भाई साहब दोनों लड़ बैठे, मेरे केस में तो दोनों लड़ बैठे, तो अब तो ये मुश्किल हो गई। तो मेरे केस में दोनों लड़ बैठे तो डिफरेंस इन ओपिनियन आ गया, डिफरेंस इन ओपिनियन आ गया तो वो दोनों केस रेफर कर देंगे ट्रिपल ए आर पर, भाई हम दोनों लड़ बैठे, आप ट्रिपल ए आर के पास केस जाना चाहिए। तो ट्रिपल ए आर पिक्चर में कब आता है? ट्रिपल ए आर पिक्चर में दो केस, तीन केस में आता है, तीन केस में आता है। पहली केस इनका डिफरेंस इन ओपिनियन होगा तो केस वो रेफर कर देंगे ट्रिपल ए आर के पास, या दूसरा केस अपीलेंट के फेवर में है तो डिपार्टमेंट अपील फाइल करेगा, और अगर केस डिपार्टमेंट के फेवर में गया तो अपीलेंट अपील फाइल करेगा, तो अपीलेंट भी अपील फाइल करेगा। फॉर्म हो गए A R A zero two और यहाँ पे A R A zero three. अब जब अपीलेंट अपील फाइल करेगा तो thirty days plus extension thirty days में अपील फाइल करनी पड़ेगी और फिर से फीस दस हजार रुपये देनी पड़ेगी। और डिपार्टमेंट फाइल करेगा तो थर्टी डेज और थर्टी डेज एक्सटेंशन रहेगा, और वहां पे डिपार्टमेंट को कोई फीस नहीं, वाह हमारे से फीस लेंगे दस हजार रुपये, डिपार्टमेंट से नहीं लेंगे, वाह अरे वाह गवर्नमेंट। ओके, तो अब ऐसे केस में केस जाएगी ट्रिपल ए आर के पास, और ट्रिपल ए आर के पास जाएगी सेक्शन 99 में। तो ट्रिपल ए आर कैसे बनाया जाएगा? ट्रिपल ए आर सेक्शन 99 में बनाया जाएगा। चलो दोनों सेक्शन बुक में से हाईलाइट कर लेते हैं।
ओके, बुक में से हाईलाइट कर लेते हैं। यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे हाँ सेक्शन 99 साथ में ले लिया मैंने। हम्म। हाँ, यहाँ अंडरलाइन कर दो 5 नंबर के पॉइंट पे, डिफरेंस इन ओपिनियन होगा तो ट्रिपल ए आर के पास केस जाएगी। एडवांस रूलिंग 90 डेज में फाइनल करना पड़ेगा, इसको अंडरलाइन करो। और उसकी कॉपी यहाँ पे अप्लीकेंट, कंसर्न ऑफिसर और जुडिशनल ऑफिसर के पास जाएगी, अंडरलाइन कर दो इसको। ये आपको पढ़ने से समझ आएगा, अदरवाइज चार्ट ही पढ़ लेना हो जाएगा आपका। ओके, अब ट्रिपल ए आर के पास, ट्रिपल ए आर के पास अपील कौन फाइल करेगा? तीन लोग फाइल कर सकते हैं, एग्रीड अप्लीकेंट, कंसर्न ऑफिसर या जुडिशनल ऑफिसर। ओके, ये तीन लोग फाइल, अपील फाइल कर सकते हैं। Can file appeal with triple A R, 30 days में फाइल करना पड़ेगा, एक्सटेंशन 30 डेज रहेगा। अगर अप्लीकेंट फाइल कर रहा है तो फीस रहेगी दस हज़ार रुपये। ओके, पर कंसर्न ऑफिसर फाइल कर रहा है तो वहाँ पे फीस नहीं रहेगी। चलिए, यहाँ तक तो हमने देखा सेक्शन 100 तक हो गया हमारा, यहाँ पे सेक्शन 100 तक हो गया। चलो आ जाओ आगे। अब अपील आ गई ट्रिपल ए आर के पास, यहाँ क्या क्या हो सकता है? ट्रिपल ए आर के पास अपील आ गई, समझ लो एक तो इनमें भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आ गया, या डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं आ गया, या ऑर्डर दे रहे हैं, पहले ऑर्डर दे रहे हैं, देख लेते हैं। Okay, after giving opportunity of being heard, section 101 में वो ऑर्डर दे देंगे, order of advance ruling. Okay, as triple A R think fit, जो उनको ठीक लगेगा वो ऑर्डर दे देंगे। वो ऑर्डर यहाँ पे विद इन 90 डेज देंगे from the date of filing appeal. Order क्या देंगे? Either original order A R का कंफर्म कर देंगे। वो कहेंगे कि ओरिजिनल ए आर ने जो ऑर्डर दिया, जो भी दिया होगा कंफर्म, इसमें कोई चेंज नहीं हो सकता, या उसको मॉडिफाई करके दे देंगे। मॉडिफाई मतलब चेंज करके दे देंगे, कहेंगे कि भाई ये नहीं नहीं कंपोजिट सप्लाई है, ओके डबल ए आर का गलती हुआ है, ये कंपोजिट सप्लाई है तो ये कंपोजिट सप्लाई होगा और पूरे इस पे जीएसटी आएगा, एक्चुअल कंपोजिट सप्लाई है, ओके, और जीएसटी आएगा। और ये कॉपी चार लोगों को देंगे, applicant, concern officer, jurisdictional officer और ट्रिपल सॉरी डबल ए आर को भी देंगे। तो वो क्या करेंगे, वो जब अपनी ऑर्डर 90 डेज में देंगे as it think fit, original order को यहाँ पे, ओके, ओरिजिनल ऑर्डर को यहाँ पे आइदर कंफर्म करेंगे या उसको मॉडिफाई करेंगे। अब एक बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपको ध्यान रखनी है, ये एडवांस रूलिंग उसी स्टेट में लागू होती है जिस स्टेट में दी गई। तो ruling given by A A R और triple A R will be applicable only within the jurisdiction of concern state और यूटी। ये बात आपको ध्यान रखना है। ओके, या फिर सर अगर इनमें डिफरेंस इन ओपिनियन रहा तो, इनमें डिफरेंस इन ओपिनियन रहा तो can not be proceeded further, it shall be deemed that no advance ruling can be issued in respect of given question. मतलब अब ये समझा जाएगा कि अब इसके आगे नहीं जाएगी केस, ये समझा जाएगा कि आपके मैटर पे एडवांस रूलिंग नहीं मिल सकती, आपके मैटर पे एडवांस रूलिंग नहीं मिल सकती, ये समझा जाएगा। तो ये देखा हमने सेक्शन 101। अगर आप नोट्स में आओगे तो नोट्स में यहाँ पे।
देखो सेक्शन 101 ट्रिपल ए आर ऑर्डर देगा, ओके, अपील अगेंस्ट आपको उसके पहले अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देगा, आपके ऑर्डर को कंफर्म करेगा या मॉडिफाई करेगा ऑर्डर को, कंफर्मिंग और मॉडिफाइंग द ओरिजिनल ऑर्डर। 90 डेज में देखा, अगर डिफर इन ओपिनियन होगा तो ऐसा समझ लो कि अब आपका advance ruling can not be issued, अब नहीं मिल सकती है। कॉपी उसकी चार लोगों को जाएगी, applicant, concern officer, judicial officer, triple A R को उसकी कॉपी चले जाएगी। मेरे साथ अंडरलाइन करना भाई साहब, पढ़ाया मैंने, ओके पढ़ाया, अंडरलाइन करना ही है। ओके, ये तो था सेक्शन 1021 में ऑर्डर। अब चार्ट में आ जाते, चार्ट इतने बढ़िया बना के रखे ना मैंने, आप सच में ठीक है, अ, यहाँ पे आप थ्योरी पढ़ते हो तो थोड़ा ऐसा बर्डन आता है, लेकिन चार्ट पढ़ोगे तो आप मुझे याद करोगे, याद। ओके चलिए अब आ जाते हैं कुछ नीचे के सेक्शन पे। एडवांस रूलिंग की प्रोसेस तो कंप्लीट हो गई हमारी, अब नीचे के सेक्शन पे आ जाते हैं। सेक्शन 102 मैं डायरेक्ट यहाँ से पढ़ा रहा हूँ चार्ट से, इसलिए सेक्शन अब आपको पढ़ना पड़ेगा। उसके मेन मेन पॉइंट्स मैं डायरेक्ट सेक्शन के कवर कर रहा हूँ, इसलिए इसके आगे के सेक्शन जो है आपको पढ़ना पड़ेगा। Rectification of advance ruling, rectify any error apparent on the face of record. Double A R या ट्रिपल ए आर ये जो रूलिंग देता है उसमें अगर गलती हुई तो, गलती हुई तो ये एडवांस रूलिंग अथॉरिटी उसको रेक्टिफाई कर सकती है, पर रेक्टिफाई वही कर सकता है जो अपरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड है। कभी-कभी मिस्टेक हो जाती है, इंटरेस्ट रेट 18% का जगह 81 हो जाता है, ये मिस्टेक अपरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड है। कभी-कभी कोई activity it's not a supply, not word type ही नहीं हुआ, टाइपोलॉजिकल मिस्टेक हुई, अपरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड है, जो इजीली आइडेंटिफाई हो सकती है यार ये गलती से हुआ है, तो वो, वो रेक्टिफाई कर सकते हैं। Okay, error notice by own और कंसर्न ऑफिसर और जुडिशनल ऑफिसर और अप्लीकेंट, मतलब उनको ये एरर कोई भी बता सकता है, ओके, चारों में से कोई भी बता सकता है। Rectification is allowed within 6 months from the date of order. If tax enhance और ITC reduce on rectification, opportunity of being heard. पर क्या रहे, वो अपनी ऑर्डर बदल नहीं सकते, एक बार जो दे दिया सो दे दिया। हाँ, रेक्टिफाई कर सकते हैं सिर्फ उतना ही पार्ट जितना अपरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड है, पर एडवांस रूलिंग अथॉरिटी अपनी ऑर्डर बदल नहीं सकती। ओके, हाँ, उनके रेक्टिफिकेशन से टैक्स बढ़ता है या आईटीसी रिड्यूस होता है तो वो जो भी अमाउंट बढ़ा उसके पहले अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देंगे। ओके, सो थैंक यू बेटा, your chart is so summarise, so organise, just looking like a wow. Thank you <laughs> thank you, thank you so much, अच्छा लगता है। नाउ उसके बाद में applicability of advance ruling, very very important, very very important. Applicability of advance ruling, advance ruling by double A R और triple A R is binding on, on the applicant who had sought it, very important, and concern officer और जुडिशनल ऑफिसर। पहली बात तो ये एडवांस रूलिंग उसको ही बाइंडिंग है जिसने एडवांस रूलिंग लिया। समझ लो वी स्मार्ट को एडवांस रूलिंग मिल गई और मिल गई पॉजिटिव वे में कि भाई ये बुक्स जो है ये कंपोजिट सप्लाई का पार्ट नहीं माना जाएगा, समझ लो ऐसी एडवांस रूलिंग मिल गई, वाह ओके मजा आ गया, वाह ओके, मतलब अब मैं इसके ऊपर जीएसटी नहीं लगाऊँगा, मेरे पास ऑर्डर आ गई एडवांस रूलिंग की, जीएसटी नहीं लगाऊँगा, मैं सिर्फ 7000 पे जीएसटी लगाऊँगा। मेरा देख के अदर एकेडमी, अरे यार वी स्मार्ट को ऑर्डर मिली है, अदर एकेडमी भी शुरू हो गया, वो भी बुक्स पे नहीं लगा रहे। ऑफिसर We smart को तो हाथ नहीं लगा सकता क्योंकि मेरे पास ऑर्डर है। क्या ऑफिसर अदर लोगों पे एक्शन ले सकता है क्या? Yes yes yes, officer other लोगों को एक्शन ले सकता है क्योंकि ये रूलिंग उसको ही बाइंडिंग है जिसने लिया, who sought it, who sought it, उसको ही बाइंडिंग है और ऑफिसर को भी बाइंडिंग रहेगी। ओके, जिसने रूलिंग नहीं लिया उसके अगेंस्ट में डिपार्टमेंट एक्शन ले सकता है। भाई समझा क्या? समझा होगा तो one zero type type one zero three type करो। Order in operation if law, facts और circumstances supporting the original AR has been change. हाँ, ऑर्डर इज इनऑपरेटिव। हाँ, अब ये ऑर्डर इनऑपरेटिव हो सकती है अगर सेक्शन ही बदल जाए, लॉ ही बदल जाए, या कोर्ट का डिसीजन आ जाए, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ जाए कि भाई नहीं नहीं इट्स अ कंपोजिट सप्लाई। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का डिसीजन आ गया या सेक्शन बदल गया, ओके, यहाँ पे नोटिफिकेशन आ गया, रूल्स आ गया, तो फिर ये एडवांस रूलिंग इनऑपरेटिव हो जाती है अगर लॉ बदल गए, फैक्ट्स बदल गए तो। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है एक दो मार्क का इसके ऊपर। उसके बाद में advance ruling to be void in certain circumstances. AR is void ab initio if it is obtained by fraud or suppression of material facts or misrepresentation of facts. अब देखो एडवांस रूलिंग का जब डिस्कशन चल रहा था और मैं रिप्रेजेंट कर रहा था तो उन्होंने पूछा चलो ठीक है आपने बुक्स पे एमआरपी लिखी, हाँ सर मैं एमआरपी लिखता हूँ, ये रहे सारे एफिडेविट्स जिस जगह से मैं सेल करता हूँ या उनके लेटर्स जहाँ जहाँ से मैं सेल करता हूँ, बहुत सारे बुक सेल से सेल करता हूँ, ये एमआरपी लिखी हुई है, सब कुछ है, मैं इसको बेचता हूँ, इसलिए ये कंपोजिट सप्लाई का पार्ट नहीं है, इंडिपेंडेंट सप्लाई है। अच्छा मुझे एक क्वेश्चन पूछा गया एडवांस रूलिंग में, मुझे ये बताओ कि जब स्टूडेंट ये लेते हैं तो क्या उनको ऑप्शन मिलता है क्या? अगर वो चाहे नहीं, नहीं लेना चाहे, ये बुक्स नहीं लेना चाहे तो क्या आप ऑप्शन देते हो क्या? मैंने यहाँ फैक्ट्स मैनिपुलेट कर दिए, सप्रेस कर दिए या मिसस्टेट कर दिए। हाँ सर हम स्टूडेंट को ऑप्शन देते हैं कि वो बुक्स ना ले, वो सिर्फ कोर्स ले, बुक्स ना ले। ओके, तो उसने पूछा कंफर्म? हाँ सर मैं आपको ये कि भाई मैंने स्टेटमेंट दे दिया कि हाँ स्टूडेंट को ऑप्शन देता है। मैंने फैक्ट्स मिस रिप्रेजेंट कर दिए, मटेरियल फैक्ट्स, जबकि मैं स्टूडेंट को ऑप्शन देता नहीं हूँ, पर मटेरियल फैक्ट्स मिस रिप्रेजेंट कर दिए। फिर मुझे एडवांस रूलिंग मिल गई कि ओके ओके आप स्टूडेंट को कंपलसरी नहीं करते हो तो फिर ये कंपोजिट सप्लाई नहीं है, इंडिपेंडेंट सप्लाई, इसके ऊपर जीएसटी नहीं लगेगा। ले ली मैंने ऑर्डर, खुश हो गया मैं। बाद में मेरा जो जुरिडिक्शनल ऑफिसर था वो मेरे पीछे लगा हुआ था कि यार नहीं we smart ने गलत ऑर्डर लिया। फिर उसने इंक्वायरी चालू कर दिया, वो मेरे क्लास के सामने आके खड़ा हो गया। ओके स्टूडेंट को स्टेटमेंट ले रहा है कि क्या फिर मैं ऐड कैसे कर रहा हूँ, तो स्टूडेंट कह रहे नहीं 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 बुक्स के बिना तो हम क्लास ही नहीं लगाते। आ ऐसा ठीक है। और उसने अपनी रिपोर्ट बनाई और एडवांस रूलिंग अथॉरिटी को भेजी, और एडवांस रूलिंग अथॉरिटी को भेज भेजा या एडवांस रूलिंग को कहीं से पता चला कि जो फैक्ट्स प्रेजेंट किए गए एडवांस रूलिंग में वो सब गलत किए किए, तो एडवांस रूलिंग का ऑर्डर जो we smart को मिली वो वॉइड एब इनिशियो माना जाएगा। I hope आपको समझा होगा, समझा होगा तो 104 टाइप करो please. All provision of this act and rules are applicable as if AR has not never been given and opportunity of being heard is required. तो ये भी मैंने समराइज करके यहाँ दे दिया आपको, वॉइड एब इनिशियो हो जाएगा। Power of authority of appellate, power of authority and appellate authority. Double AR और triple AR has all power of civil court under civil procedure 1908. Civil court जैसी ही पावर होती है इनके पास। Discovery and inspection, enforcing the attendance of any person, examination him on oath.
Issuing commission compelling the books of account other records to be produced, and every, every proceeding before AR triple AR shall be deemed to be a judicial proceeding. चलो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Procedure of authority and appellate authority. Authority and appellate authority shall subject to provision of this chapter and have a power to regulate own procedure. ये एक पेज में पूरा chapter is over, everything is covered. Exam में क्वेश्चन आएंगे तो बस दो इस पे आएंगे या तीन इस पे आएंगे। This okay, highlight कर दो कौन से मैटर पे एडवांस रूलिंग ले सकते हो। Rectification 102, 103, 104, that's all. ये चार सेक्शन के बियॉन्ड क्वेश्चन नहीं आएगा। और एक ये वाला पार्ट कि advance ruling authority is applicable only in that state, बस खत्म। इसके अलावा आपको क्वेश्चन नहीं आएगा। तभी मैंने बहुत अच्छा अरेंज करके दिया है पूरा चैप्टर। ओके, आप पूरा चैप्टर इस पढ़ सकते हो। I hope you understood advance ruling. समझा कि नहीं समझा? जोर से बोलो, यस और नो। ठीक है, चलिए। हाँ, आ गया चार्ट आपके सामने। जॉब वर्क, सबसे पहले तो जॉब वर्क को एक सेक्शन है 19 जो आईटीसी का सेक्शन है वो प्लस सेक्शन 143, ये दो सेक्शन को ध्यान में रखते हुए जॉब वर्क की पूरी प्रोसेस आपको समझना है। ठीक है, अब देखिए बेटा, पहले पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन से समझ लो और उसके बाद में हम यहाँ आपकी उसकी लेफ्ट साइड में दी गई प्रोविजंस को देख लेंगे। भाई एक मैन्युफैक्चरर है, रजिस्टर्ड पर्सन है, मैन्युफैक्चरर हो सकता है, ट्रेडर हो सकता है, सर्विस प्रोवाइडर हो सकता है। वो कुछ गुड्स ले रहा है। ओके, यहाँ पे आई का मतलब इनपुट्स और सीजी का मतलब कैपिटल गुड्स। आप लिख लो अगर लिखना होगा तो साइड में, आई मतलब इनपुट्स और सीजी मतलब कैपिटल गुड्स। अब ये जो मैन्युफैक्चरर है, ट्रेडर है या सर्विस प्रोवाइडर है, ये गुड्स बुलवा रहा है अपने सप्लायर से, वो उसका सप्लायर है और सप्लायर से गुड्स मंगवा रहा है। अब यहाँ दो बातें हो सकती है, गुड्स डायरेक्टली उसके प्रीमाइसेस में आ जाएगा या डायरेक्टली हाँ, गुड्स प्रीमाइसेस में आ जाएगा, या हो सकता है कि ये जो गुड्स है, ये जो गुड्स है ये जॉब वर्कर को सप्लाई हो जाएगा, डायरेक्टली जॉब वर्कर को सप्लाई हो जाएगा। क्लियर? तो अब सबसे पहले एग्जांपल लेते हैं कि ये इनपुट्स और कैपिटल गुड्स जो है ये प्रीमाइसेस में आ गया। तो अगर ये प्रीमाइसेस में आ गया तो हमने आईटीसी के सेक्शन 16 की कंडीशंस फुलफिल कर दी, गुड्स और सर्विसेज रिसीव्ड, सप्लायर का इनवॉइस आल्सो रिसीव्ड, तो हम उसके आईटीसी ले सकते हैं। मैंने उसके आईटीसी ले लिए। अब दूसरा सवाल ये है कि सर गुड्स नहीं भी आया, हमारे प्रीमाइसेस में नहीं आया, डायरेक्टली वो जॉब वर्कर को चले गया। अगर डायरेक्टली जॉब वर्कर को स-, अ, यहाँ पे चले गया तो क्या हमें, हमें आईटीसी लेना है? ठीक है, वो जॉब वर्क से आएगा तब आएगा, पर जॉब वर्क को रिसीव हुआ तो क्या हमें आईटीसी लेना है तो ले सकते हैं क्या? यस। यहाँ सेक्शन 19 जो है बड़ा रोल प्ले करता है। सेक्शन 19 कहता है कि अगर जॉब वर्क के प्रीमाइसेस पे भी डायरेक्टली गया होगा तभी आपको आईटीसी मिल जाएगी। ओके, तो चलिए हम आईटीसी उसी मंथ पे ले लेंगे इनवॉइस के बेसिस पे जो मंथ में यहाँ पे गुड्स हमें आ जाएंगे।
एक पॉइंट और बता देता हूँ, जब सप्लायर डायरेक्टली जॉब वर्कर को भेजेगा तो सप्लायर के इनवॉइस में, ओके, सप्लायर के इनवॉइस में बिल टू और शिप टू ये वर्ड रहेगा। बिल टू और शिप टू क्या? Bill to this registered person, लेकिन वो शिप टू जो कर रहा है वो जॉब वर्क को कर रहा है, इसलिए उसके इनवॉइस में जॉब वर्क का एड्रेस रहेगा। ये सीबीआईसी का क्लैरिफिकेशन है, क्योंकि गुड्स वहाँ जा रहा है, क्योंकि इसका ईवे बिल भी बनेगा और ईवे बिल में बीच में अगर कहीं रोका गया तो उसमें क्लियर होना चाहिए कि गुड्स जा कहाँ रहा है, इसलिए ये सप्लायर की जिम्मेदारी होगी कि वो जॉब वर्क का भी एड्रेस देगा, बिल टू इधर जाएगा और शिप टू इधर जाएगा और ईवे बिल जॉब वर्क के नाम पे बनेगा। आपके सभी डाउट्स बाद में, पहले पूरा ये प्रोसीजर समझ लो। मजा आ रहा है पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन में? ये एक एक कैरेक्टर हमने बनाया, नॉट कॉपीड फ्रॉम एनीवेयर, ये पूरा कैरेक्टर हमने बनाया है। ये समझा कि नहीं समझा? अरे कोई कनेक्टेड है कि नहीं है? हाँ ठीक है। तो अब यहाँ पे ये जो है बेटा, आ, अब लॉ क्या कहता है, एक और पॉइंट, आपके प्रीमाइस में आने के बाद एज सच, पहला वाला ट्रक देखो, एज सच, ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, एज सच या आफ्टर प्रोसेसिंग आप ये गुड्स जॉब वर्कर को भेज सकते हो, यानी एज सच आफ्टर प्रोसेसिंग ये गुड्स जॉब वर्कर को भेज सकते हो। अब यहाँ पे और सेक्शन 19 बड़ा रोल प्ले करता है। ओके, अब ये जो है ये बड़ा रोल प्ले करता है। अब ये क्या कहता है देखो, यहाँ पे सेक्शन 19 कहता है डायरेक्टली भेजा तो भी आपको आईटीसी दे दिया जाएगा, और अगर आपने यहाँ पे, अ, आने के बाद भी भेजा तो भी आप, क्योंकि जब रिसीव हुआ तब आपने आईटीसी ले लिए होगे, रिसीव पे आईटीसी ले लिए होगे, तो आपके आईटीसी रिवर्स नहीं होंगे, इवन दो आप जॉब वर्क को भेज रहे हो, ओके, जॉब वर्क को भेज रहे हो रिवर्स नहीं होंगे, अ, आपके आईटीसी कंटिन्यू रहेंगे। यहाँ तक रूल नाइन, सॉरी सेक्शन 19 का रोल है कि आपके आईटीसी कंटिन्यू रहेंगे, आप जॉब वर्क को भेज दो। जॉब वर्क को भेजते वक्त अब आपको जीएसटी में, अ, क्या करना पड़ेगा, रूल 55 में, रूल 55 कहता है, कल ही हमने देखा था रूल 55 चालान, जब भी कोई गुड जॉब वर्क को जाता है तो आपको चालान बनानी पड़ेगी, इसे, अ, स्टॉक ट्रांसफर चालान भी कहा जाता है या रूल 55 चालान भी कहा जाता है, और साथ-साथ में इसका ईवे बिल भी बनाना पड़ेगा। अ, ईवे बिल की प्रोविजन मैं नेक्स्ट सेशन में एक्सप्लेन करूँगा। जॉब वर्क सेम स्टेट में हो तो वो जो वैल्यू 50,000 से क्रॉस होता है, और अदर स्टेट में जा रहा हो, जॉब वर्क को जा रहा हो, तो वो केस में इंटर स्टेट में तो कंपलसरी ईवे बिल है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे ईवे बिल में, उसमें मैं समझा दूँगा। गुड्स जो है अब ये जा रहा है बेटा जॉब वर्कर को, कंडीशन क्या है कि आपके क्रेडिट कंटिन्यू रहने दो, हमें दिक्कत नहीं, लेकिन जो जॉब वर्क को गुड्स जा रहा है वो जॉब वर्क से आपका गुड्स प्रोसेस होके, ये देखो प्रोसेस होके आ रहा है, और आपका गुड्स प्रोसेस होके वन एटी, सॉरी, अ, प्रोसेस होके, अ, 1 ईयर या फिर 3 इयर्स में वापस आ जाना चाहिए। तो सेक्शन 19 में हमने ये देखा था, सेक्शन 143 की भी यही कंडीशन है कि आपका गुड्स प्रोसेस होके रिटर्न ऑफ द गुड्स जो होना चाहिए, इनपुट होगा, ये आय मतलब इनपुट, इनपुट होगा तो 1 ईयर में आ जाना चाहिए, कैपिटल गुड्स होगा तो 3 इयर्स में आना जा-, आ जाना चाहिए, जहाँ एक्सटेंशन 1 ईयर का इनपुट को और मिल सकता है और कैपिटल गुड्स को 2 साल का एक्सटेंशन मिल सकता है।
अगर ये वन ईयर और थ्री इयर्स में या एक्सटेंडेड पीरियड में नहीं आता है तो बेटा ये सिचुएशन में ये जो है ये डीम सप्लाई मान लिया जाता है, ये डीम सप्लाई मान लिया जाता है। अगर वो वन ईयर और थ्री इयर्स में नहीं आता है तो डीम सप्लाई मान लिया जाता है। पर ये कंडीशन मोल्ड डाइज हमने देखा था, मोल्ड डाइज जिग्स और फिक्सचर्स को अप्लीकेबल नहीं है। मतलब आपने कोई मोल्ड डाई वगैरह जो भेजे होगे, किसको भेजे होगे, जॉब वर्कर को, वो वन ईयर और थ्री इयर्स में नहीं आते या एक्सटेंडेड पीरियड में नहीं आते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, आपके क्रेडिट कंटिन्यू रहेंगे और वो सिचुएशन में वो डीम सप्लाई नहीं माना जाएगा। लेकिन यहाँ पे अगर बाकी कोई गुड्स हो गए तो वो सिचुएशन में डीम सप्लाई माना जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट वर्ड पे आपका ध्यान रखना चाहूंगा, deem to be supplied on the date when it was sent और रिसीव्ड टू जॉब वर्कर। यानी जिस दिन आपने भेजा, आपने आपने आपके प्लेस से भेजा, उस दिन ही वो सप्लाई माना जाएगा, उस दिन का सप्लाई माना जाएगा। या डायरेक्टली भेजा होगा, डायरेक्टली भेजा होगा तो जिस दिन उसे रिसीव होगा उस दिन का सप्लाई माना जाएगा। इसके बहुत सीवियर इंपैक्ट है, क्योंकि आपने भेजा होगा एक साल पहले, तो एक साल पहले का सप्लाई मतलब क्या, अब उस मंथ का सप्लाई मान लिया तो तब से अभी तक का जो आपका टैक्स अमाउंट है उसका इंटरेस्ट और लेट पेमेंट की पेनल्टी भी आपके ऊपर आ जाती है। तो ये बहुत सीवियर इंपैक्ट है, इसलिए आपको one eighty day, sorry one eighty days कहां से आ रहा है, वन ईयर और यहाँ पे थ्री इयर्स में या एक्सटेंडेड पीरियड में लाना ही पड़ेगा। नहीं, नहीं तो ओके आपने भेजा होगा तो इस दिन का सप्लाई मान लिया गया, या रिसीव होगा तो इस दिन का सप्लाई मान लिया जाएगा। I hope आप समझ रहे हो, इसके बहुत सीवियर कॉन्सिक्वेंसेस इंटरेस्ट और पेनल्टी के आ सकते हैं। ओके, तो सोच समझ के जॉब वर्कर के ट्रांजेक्शन्स कीजिएगा और वापस लाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। लेकिन अब सवाल क्या है, अब सवाल यह है कि सर भाई मैं वापस नहीं लाना चाहता हूं, मेरा जॉब वर्कर मुंबई का, मैं, मैं, मैं नागपुर का हूं और मेरा जॉब, मैं नागपुर का हूं और जॉब वर्कर मुंबई का है। ओके, तो अब सर मैं मुंबई से ही डायरेक्ट एक्सपोर्ट करना चाहता हूं, क्यों वापस लाऊं, क्यों ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लगाऊं? ओके, मैं मुंबई से ही डायरेक्ट एक्सपोर्ट करना चाहता हूं, तो क्या सर मैं एक्सपोर्ट कर सकता हूं? प्लीज ना सर, ओके एक्सपोर्ट करने दो ना सर, क्यों वापस लाने की कंडीशन रखते हो जॉब वर्क के प्लेस से? तो यस, आप जॉब वर्क के प्लेस से तीन बातें कर सकते हो। ओके, अब ये यहां सेक्शन 143 बड़ा रोल प्ले करता है, यहां 143 पिक्चर में आ जाता है, अब 143 पिक्चर में आ जाएगा। अब वो क्या लॉ क्या कहता है, लॉ ये कहता है कि जॉब वर्कर जो है यहां से डायरेक्ट आपको गुड्स यानी प्रिंसिपल को, इसका नाम मैं लूंगा प्रिंसिपल, ओके यहां प्रिंसिपल वर्ड डाल देना, प्रिंसिपल को जॉब वर्क के प्लेस से अगर गुड्स एक्सपोर्ट करना है तो वो एक्सपोर्ट कर सकता है। ओके, अब उसके, उसमें क्या करना पड़ेगा, export from the job work place, principal को कुछ बातें पूरी करनी पड़ेगी। पहला तो यहां, यहां से जब निकलेगा जॉब वर्क के प्लेस से तो प्रिंसिपल को एक्सपोर्ट इनवॉइस बनाना पड़ेगा, यानी इनवॉइस जॉब वर्कर को नहीं बनाना है। जो एक, ओके, यहां पे <clears throat> invoice जो है प्रिंसिपल को बनाना है और प्रिंसिपल यहां से एक्सपोर्ट करने वाला है, इनवॉइस प्रिंसिपल बनाएगा, बॉन्ड या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग, क्योंकि एक्सपोर्ट हो रहा है मतलब ये जीरो रेटेड सप्लाई है, अगर ये जीरो रेटेड सप्लाई है तो वो सिचुएशन में यहां पे बॉन्ड या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग प्रिंसिपल को ही कंप्लीट करना है। और अगर वो बॉन्ड दे रहा होगा तो आईजीएसटी देने की जरूरत नहीं है। अगर वो बॉन्ड नहीं दे रहा होगा तो आईजीएसटी का पेमेंट भी प्रिंसिपल को ही करना है और वो पेमेंट करके उसको यहाँ से गुड्स निकालना है। यानी जॉब वर्कर को यहाँ कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। और कि ये सारी चीजें सेक्शन 143 के हिसाब से किसको करनी पड़ेगी, सेक्शन 143 के हिसाब से प्रिंसिपल को करनी पड़ेगी। देखो यहाँ पे समझा कि नहीं समझा? ओके बोलो, यहाँ तक जितने भी मेरे से कनेक्टेड है जोर से बोलो, समझा कि नहीं समझा? वेरी गुड, ये हुई ना बात। अब देखो आगे, बट बेटा मेरा रोल बस इतना है कि जो चीजें बुक्स में दी है उसको आपको इजी वे में ट्रांसलेट कर देना है, ठीक है, बस मेरा रोल इतना ही। और जितना अच्छे से मैं आपको इजी वे में कन्वे कर सकूं आपको उसके बेस पे मार्क्स कमाना है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट एक सवाल और आएगा, चलो एक्सपोर्ट का तो क्लियर हो गया। क्या एक जॉब वर्कर से दूसरे जॉब वर्कर को मैं भेज सकता हूं क्या? बिल्कुल भेज सकते हो। यहाँ सेक्शन 143 अलाउ करता है, साथ साथ में सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन भी है कि एक जॉब वर्कर से दूसरे जॉब वर्कर आप गुड्स भेज सकते हो। चलिए सर, मैं अगर एक जॉब वर्कर से दूसरे जॉब वर्कर को गुड्स भेज रहा हूं तो क्या इसकी भी कोई चालान बनानी पड़ेगी? यस बेटा, कवरिंग डॉक्यूमेंट तो चाहिए, ईवे बिल तो रहेगा ही रहेगा, पर ईवे बिल के साथ साथ आपका कवरिंग डॉक्यूमेंट चाहिए। तो यहाँ से यहाँ तक का गुड्स भेजने का ओके, यहाँ पे कवरिंग डॉक्यूमेंट चाहिए। फिर आपका एक सवाल आएगा, सर ये कवरिंग डॉक्यूमेंट कौन बनाएगा, क्या ये जॉब वर्कर को बनाना पड़ेगा? गवर्नमेंट ने यहाँ पे ओके बहुत चालाकी की, गवर्नमेंट ने कहा देखो भाई जॉब वर्कर भी बनाएगा तो भी चलेगा, प्रिंसिपल बनाएगा तो भी चलेगा, हमें कवरिंग डॉक्यूमेंट चाहिए, फिर वो प्रिंसिपल बनाए या जॉब वर्क बनाए। ओके, यहाँ से जब गुड्स जाएगा तो we need covering document, is it clear? Okay, समझा कि नहीं समझा? तो ये जो कवरिंग डॉक्यूमेंट यहाँ पे बनेगा तो देखो transfer from one job worker to another job worker allowed, new okay new rule 55 challan, okay यानी यहाँ जो रूल 55 चालान बाय प्रिंसिपल और जॉब वर्कर दोनों में से कोई भी बना सकता है। ओरिजिनल रूल 55 चालान शैल बी एंडोर्स। अब देखो यहाँ जो रूल 55 चालान जो ओरिजिनल बनी थी सर, इसको ही मैं आगे दे दूं क्या? अब देखो मैं आपको बता दूं, जब आगे गुड्स जा रहा है और पूरा का पूरा कंसाइनमेंट जा रहा है, यानी जॉब वर्क आया था और ये पूरा आगे दूसरे जॉब वर्कर को जा रहा है, तो फिर ओरिजिनल चालान पे भी एंडोर्स कर दिया तो चल जाएगा, ओरिजिनल चालान पे एंडोर्स कर दिया तो चल जाएगा, लेकिन वो पीसमील फॉर्म में जा रहा है, यानी पार्ट पार्ट में जा रहा है, तो फिर ओरिजिनल चालान नहीं चलेगी क्योंकि उसमें क्वांटिटी अलग है। वो सिचुएशन में नई चालान बनानी पड़ेगी, वो नई चालान जॉब वर्कर या प्रिंसिपल दोनों में से कोई भी बना सकता है। समझा क्या? यस, मुझे आपसे रिस्पॉन्स चाहिए, समझा या नहीं समझा बोलिए फटाफट। यस, ये, ये आया ना मजा। ओके, उसके बाद में अब ये दूसरे जॉब वर्कर पे पास आ गया। ओके, अब सवाल कभी-कभी ये होता है कि सर अब एक और मैं कंसेप्ट लेना चाहूंगा कि सर ये जॉब वर्कर हो या ये जॉब वर्कर हो, आपने क्या कहा कि भाई इतने पीरियड में मैं वापस लेके आ जाऊं, इतने पीरियड में मैं वापस लेके आ जाऊं।
ठीक है, मैं लाऊँगा, मैं लाऊँगा, लेकिन मेरे को सवाल है, क्या मैं इस जॉब वर्कर के प्लेस से या इस जॉब वर्कर के प्लेस से एक्सपोर्ट कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हो, ऊपर मैंने दिया है। क्या एक जॉब वर्कर से दूसरे जॉब वर्कर को ट्रांसफर कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ, एक जॉब वर्कर से दूसरे जॉब वर्कर को ट्रांसफर, ठीक है, ये भी अच्छी बात है। नेक्स्ट, क्या सर मैं जॉब वर्क, आइदर ये जॉब वर्कर हो या ये जॉब वर्कर हो, क्या सर मैं डायरेक्ट कस्टमर को भेज सकता हूँ? क्या डायरेक्ट कस्टमर को भेज सकता हूँ क्या? बोलो ना, क्योंकि अब सर मेरा जॉब वर्कर है यहाँ पे दिल्ली में और दिल्ली के पास पंजाब है, और मुझे अब मैं दिल्ली से महाराष्ट्र क्यों लाऊं भाई, मैं दिल्ली से जो है डायरेक्ट पंजाब को भेजना चाहता हूँ। ओके, क्यों ट्रांसपोर्टेशन लगाओ, क्यों आपकी कंडीशन जो है, आप जस्ट आपने ओके पे, पेन उठाया, लॉ बना लिया, अरे आपको लॉ बनाने में जाता क्या है, मेरा ओके तेरा क्या घाटा, इसमें मेरा ही घाटा, समझ में आता है? तो ओके, अगर ये बात समझ में आता तो तू कुछ कर पाता। तो इन सिंपल वर्ड ओके, मैं वापस नहीं लाऊँगा यार, मुझे परमिट करो कि मैं जॉब वर्क के प्लेस से ही डायरेक्ट कस्टमर को दे सकूँ। तो यहाँ पे सेक्शन 143 और रोल प्ले करता है। सेक्शन 143 कहता है ओके हाँ मैं लूँगा, तो यहाँ पे सुनिए कि 143 कहता है कि यहाँ पे सर हाँ आप ट्रांसफर कर सकते हो। अब ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, ये जॉब वर्कर या पहला जॉब वर्कर जो भी हो, ये यहाँ पे दो टाइप के इनवॉइसेस बनेंगे। एक गुड्स डायरेक्टली कस्टमर को दिया गया, गुड्स डायरेक्टली कस्टमर को दिया गया, वो एक इनवॉइस, जो इनवॉइस प्रिंसिपल बनाएगा, पी मतलब प्रिंसिपल बनाएगा टू बायर, क्योंकि ओरिजिनल गुड्स प्रिंसिपल का है, उसको ही बेचने के राइट्स है। तो गुड्स का इनवॉइस, जो गुड्स बेचा जा रहा है उसका इनवॉइस प्रिंसिपल बनाएगा। जो सप्लाई ऑफ गुड्स रहेगा, हाँ, हाँ इनवॉइस प्रिंसिपल बना के इसको भेजेगा, सॉरी, अ, कस्टमर को भेजेगा, और इसको जो है एक जॉब वर्कर को वहाँ से रिमूव करने के लिए एक कॉपी भेज देगा। अब ये जो प्रिंसिपल है यानी बायर्स कॉपी जो जॉब वर्कर आगे ट्रांसफर कर देगा, ठीक है। तो यहाँ मेनली है, बस आपको एग्जाम के लिए याद रखना है कि इनवॉइस प्रिंसिपल बनाएगा, जो इनवॉइस सप्लाई ऑफ गुड्स का रहेगा, और सप्लाई ऑफ गुड्स जो है जिसपे पर जीएसटी प्रिंसिपल देगा, और उसका टाइम ऑफ और value of supply as a supply of goods section 12 से फिक्स होगा, as a supply of goods section 12 से फिक्स किया जाएगा। I hope you understood. एक इनवॉइस जो यहाँ से गुड्स निकलते वक्त प्रिंसिपल का बना जो कस्टमर को जा रहा है, and goods directly supply to the by buyer to principal. क्यों? क्योंकि ये ट्रांजैक्शन प्रिंसिपल और बायर के बीच में हुआ है। डन। अब दूसरा, जॉब वर्क ने जो सर्विस दी, क्योंकि जॉब वर्क की सर्विस है एज पर शेड्यूल 2 पैरा 3, किसी और के गुड्स पे ट्रीटमेंट और प्रोसेस करना वो सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। अब जॉब वर्कर जो सर्विस दे रहा है वो भी अपना इनवॉइस बनाएगा, वो होगा इनवॉइस 2। ओके, वो, वो उसका इनवॉइस होगा। मुझे बताओ ये इनवॉइस 2 जॉब वर्कर किसको देगा? ओके, ये जॉब वर्कर ये जो इनवॉइस है उसने प्रोसेसिंग किया, अब मैं आपके सामने सवाल रखता हूँ, क्या वो बायर को देगा? बायर मतलब बी लिखना, या प्रिंसिपल को देगा, पी लिखना, बताओ किसको देगा?
ऑब्वियस है, ऑब्वियस है, कॉमन सेंस है, वो प्रिंसिपल को देगा, उसको क्या लेना बायर से, लेना देना बायर से, उसका तो कॉन्ट्रैक्ट प्रिंसिपल से हुआ है, प्रिंसिपल से हुआ है। तो ऐसे सिचुएशन में वो अपना सेकंड इनवॉइस जो सर्विस का इनवॉइस है प्रिंसिपल का बनाएगा। अब यहाँ इंपॉर्टेंट बात क्या है, यहाँ इंपॉर्टेंट बात है कि प्रोसेसिंग के लिए कुछ मटेरियल उसने खरीदा है। कम ऑन, प्रोसेसिंग के लिए कुछ मटेरियल उसने खरीदा है, उसने कोई भी मटेरियल खरीदा हो, लेकिन किसी और के गुड्स पे यहाँ पे एक्टिविटी करना ये ऑलवेज सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा, तो इसका सप्लाई ऑफ सर्विस ही माना जाएगा। अब सवाल यह है कि जब ये जॉब चार्जेस लगा रहा है और जो मटेरियल उसने खरीदा है, क्या वो मटेरियल वैल्यू का पार्ट बनेगा? ऑब्वियसली वैल्यू का पार्ट बनेगा, यानी जॉब चार्जेस तीस हजार, मटेरियल पांच हजार, टोटल थर्टी फाइव थाउजेंड, ये उसके वैल्यू का पार्ट बनेगा। ठीक है, तो ये टोटल सर्विस की वैल्यू मानी जाएगी। ओके, यहाँ पे और थर्टी फाइव थाउजेंड पे जीएसटी लगेगा, जो यहाँ पे सप्लाई ऑफ सर्विस कहा जाएगा, इसका टीओएस सेक्शन थर्टीन के हिसाब से as a supply of service का होगा। और नो डाउट जो उसने मटेरियल खरीदा है जॉब वर्कर, उसका आईटीसी, इसका आईटीसी जब टैक्सेबल वैल्यू पैंतीस हजार पे जीएसटी लगेगा उसका आईटीसी वो ले सकता है। पर जॉब वर्कर जो ओरिजिनल गुड्स है उसका आईटीसी जॉब वर्कर नहीं ले सकता, क्योंकि उसका आईटीसी ऑलरेडी प्रिंसिपल ले चुका है। ध्यान सुनिएगा, उसका आईटीसी ऑलरेडी प्रिंसिपल ले चुका है, इसलिए उसका आईटीसी जो है यहाँ पे जॉब वर्कर नहीं लेगा। जॉब वर्कर ने जो मटेरियल खरीदे होगे, जो सर्विसेज खुद खरीदी होगी फॉर that process, उसका ही आईटीसी उसे मिलेगा। अरे समझा या नहीं समझा? समझा होगा तो यस बोलो, जोर से बोलो यस सर। ओके, अब आपका एक सवाल है कि जो हमें टाइम लिमिट मिली है, जो ए, अ, यहाँ पे एक साल या तीन साल जो हमें बेसिक टाइम लिमिट मिली है या एक्सटेंशन टाइम लिमिट मिली है, ये एक एक जॉब वर्कर के लिए है क्या? मतलब क्या इसके लिए एक साल तीन साल, फिर इसके लिए भी एक साल तीन साल, अब मजा आ गया? नहीं, ये टोटल टाइम लिमिट है, यानी ये एक साल या तीन साल में आपके जितने भी जॉब वर्कर है वो सभी जॉब वर्कर को मिला के एक साल और तीन साल में वापस आना चाहिए। आपके अगर दस जॉब वर्कर हो गए तो दस जॉब वर्कर को कंसिडर करके यहाँ पे एक साल और तीन साल का पॉइंट यहाँ पे उन्होंने कंसिडर किया है। ओके, यहाँ पे एक सवाल और आया कि सर बायर ने एक्स फैक्ट्री डिलीवरी ली, वो डिलीवरी से लेना देना ही नहीं है यार। ओके, जॉब वर्कर के प्लेस से डायरेक्टली बाहर जा सकता है, हमने दी होगी या उसने लिया होगा, बनेंगे तो दो इनवॉइस ना बेटा, गुड्स बेचा उसका इनवॉइस और सर्विस दी उसका इनवॉइस, उससे क्या लेना देना है कि कौन कहां से डिलीवरी ले रहा है, बनेंगे तो वही। ओके, बस सवाल ये है कि क्या जॉब वर्कर के प्लेस से डायरेक्ट बेच सकता हो क्या? डायरेक्ट आप सेल कर सकते हो, सॉरी डायरेक्टली आप सप्लाई कर सकते हो, वो आके ले या हम जाके दे, वो वहां के प्लेस से डायरेक्ट सप्लाई कर सकते हो। चलिए अब एक सवाल है, सवाल ये है कि सर क्या ये जो जॉब वर्कर का प्लेस, अब दो रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड कुछ सवाल है और फिर मैं लास्ट वेस्ट और रिफ्यूजल से रिलेटेड आऊंगा। रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड ये सवाल है कि सर जो जॉब वर्कर को मैं भेज रहा हूं क्या वो जीएसटी में रजिस्टर्ड होना जरूरी है क्या? सेक्शन 143 ऐसी कोई कंडीशन नहीं डाल सकता, मतलब नहीं, नहीं, उसने नहीं डाला है, मतलब क्या आप जिसको भी भेज रहे हो जरूरी नहीं कि वो रजिस्टर्ड हो, वो अनरजिस्टर्ड भी होगा तो भी चलेगा, वो अनरजिस्टर्ड होगा तो भी चलेगा। चलो जॉब वर्कर की बात कर ली हमने। सर अगर मैं जो जॉब वर्कर को भेज रहा हूं वो इंटर स्टेट है, अदर स्टेट में, तो भी क्या वो रजिस्टर्ड होना चाहिए? नहीं।
यहाँ पे वो जॉब वर्कर दूसरे स्टेट में भी होगा तो भी वो जॉब वर्कर रजिस्टर्ड ही होना चाहिए, ऐसी कोई कंडीशन नहीं, सीबीआईसी ने क्लैरिफाई कर दिया है। ठीक है, पॉइंट को समझो, आपके सवाल बाद में, आपके सवाल बाद में एक एक पॉइंट को समझो। सर जो भेज रहा है जॉब वर्कर को, ओके, क्या वो भी रजिस्टर्ड होना जरूरी है क्या? अभी इसका थ्रेशोल्ड चालू है और इसको जॉब वर्कर को भेजना है, तो अगर थ्रेशोल्ड चालू है और जॉब वर्कर को भेजना है तो जब भी हम जॉब वर्कर को भेजेंगे तो भेजने वाला यानी प्रिंसिपल क्या वो भी रजिस्टर्ड होना चाहिए क्या? नहीं, ऐसा कोई कंडीशन नहीं, वो अपने थ्रेशोल्ड के बेस पर रजिस्ट्रेशन लेगा। यानी जब भी कोई गुड्स आप जॉब वर्कर को भेज रहे हो तो कोई कंडीशन नहीं कि ये रजिस्टर्ड ही होना चाहिए और ये रजिस्टर्ड होना चाहिए। पहला पॉइंट, पहला थॉट क्लियर हो गया। सेकंड, लेकिन अगर ये अनरजिस्टर्ड है तो आपको इस अनरजिस्टर्ड जॉब वर्कर के प्लेस से एक साल या तीन साल में, सुनो, एक साल या तीन साल में या एक्सटेंडेड पीरियड में वापस लाना पड़ेगा। आप इस अनरजिस्टर्ड जॉब वर्क के प्लेस से डायरेक्टली एक्सपोर्ट नहीं कर सकते हो या फिर आप डायरेक्टली कस्टमर को सप्लाई नहीं कर सकते। ये रिस्ट्रिक्शन है, ये अनरजिस्टर्ड रह सकता है, लेकिन फिर इसको दो रिस्ट्रिक्शन लग जाते हैं और वो ये कि एक्सपोर्ट नहीं हो सकता या फिर कस्टमर को नहीं जा सकता। ठीक है, आपको एक साल या तीन साल में वापस लाने का ही ऑप्शन बच जाता है। चलो आगे समझ में, इसका मतलब सर अगर इनके प्लेस से मुझे एक्सपोर्ट करना है या इनके प्लेस से डायरेक्टली कस्टमर को देना है तो वो जॉब वर्कर रजिस्टर्ड होना चाहिए। सुनो, वो जॉब सेक्शन 143 कहता है कि एक्सपोर्ट करना है या आपको कस्टमर प्लेस पे देना है तो वो जॉब वर्कर फिर रजिस्टर्ड होना चाहिए, और अगर वो रजिस्टर्ड नहीं है तो प्रिंसिपल को अपना रजिस्ट्रेशन अमेंड करके इसे as a additional place of business declare करना पड़ेगा। इसे as a additional place of business declare करना पड़ेगा। एक बार फिर से, जॉब वर्कर के प्लेस से, ये जॉब वर्कर हो या ये जॉब वर्कर हो, जॉब वर्कर के प्लेस से आपको अगर एक्सपोर्ट करना है या आपको बायर को सेल करना है तो वो सिचुएशन, मतलब सॉरी, बायर को सप्लाई करना है तो वो सिचुएशन में आइदर वो रजिस्टर्ड होना चाहिए या फिर वो रजिस्टर्ड नहीं है तो आपके रजिस्ट्रेशन में आपको उसे as a additional place of business बताना पड़ेगा। समझा होगा तो बोलो स्वाहा, समझ में आया? यस और नो? वेरी गुड, ठीक है। अब बात करेंगे वेस्ट और रिफ्यूजल की। वेस्ट और रिफ्यूजल क्या है भाई? ये जॉब वर्क जब प्रोसेस करते हैं तो कुछ वेस्ट भी तो निकलेगा ना, ये जॉब वर्कर हो या ये जॉब वर्कर हो, तो ये वेस्ट का टैक्स देना पड़ेगा क्या? यस। अरे सर वेस्ट, हाँ, अरे छोड़ो ना, ना ओके, न्याय देना पड़ेगा वेस्ट का। फिर वो वेस्ट या रिफ्यूज निकलेगा, उसका टैक्स कौन देगा? ओके, तो उसका टैक्स अगर जॉब वर्कर रजिस्टर्ड है, सुनो ध्यान से, ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, अगर जॉब वर्कर रजिस्टर्ड है, if registered तो जॉब वर्कर देगा, और अगर जॉब वर्कर रजिस्टर्ड नहीं है तो प्रिंसिपल देगा। वेस्ट और रिफ्यूजल का टैक्स उन्हें देना पड़ेगा। तो इस तरह से मैंने सारी प्रोविजंस इसमें कवर की है। अब राइट साइड में जो टैक्स दिया है उसको फटाफट देख लेते हैं। ओके, जो डायग्राम है और जो प्रोविजन है उसको देख लेते हैं। तो supply of job worker, okay, without payment of tax, आप जॉब वर्कर को this section 143 कहता है जब भी गुड जॉब वर्कर को जाएगा, ओके, जॉब वर्कर्स को जाते वक्त, ये स्क्रीन नहीं दिखेगी यहाँ पे, ठीक है, मैं कोशिश तो करता हूँ।
जॉब वर्कर को जाते वक्त आपका कोई सप्लाई तब सप्लाई नहीं माना जाएगा, आप विदाउट रूल 55 चालान के थ्रू भेज सकते हो, लेकिन ख्याल रहे 1 साल और 3 साल में नहीं आए तो फिर हम सप्लाई बोलने के पूरे राइट्स रख सकते हैं। ओके, तो विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स, तो देखो मेजर रोल वन फोर्टी, सॉरी, 143 का जो मेजर रोल है वो बस इतना ही है कि आपको विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स जाने देंगे, और सेक्शन 19 का रोल है कि आपके आईटीसी डिसकंटिन्यू नहीं होगी, वो आईटीसी भी कंटिन्यू रहेगा। कंटिन्यूटी ऑफ आईटीसी, ये सेक्शन 19 कहता है कि आपके आईटीसी कोई भी अफेक्ट नहीं होगी, वो कंटिन्यू रखे जाएँगे। उसके बाद टाइम लिमिट 1 साल या 3 साल, ओके, और वो एक्सटेंड हो सकती है 1 ईयर और 2 ईयर्स, ठीक है, अ, इनपुट्स और कैपिटल गुड्स। उसके बाद में डायरेक्टली क्या हम सप्लाई कर सकते हैं? Yes, direct supply by principal from job work premises. हाँ, जॉब वर्क के प्लेस से आप जो है, अ, कस्टमर को डायरेक्टली दे सकते हो ऑन पेमेंट ऑफ टैक्स, क्योंकि जब जॉब वर्क के प्लेस से बाहर को जाएगा तो टैक्स पेमेंट प्रिंसिपल को करना है, इनवॉइस प्रिंसिपल को बनाना है, सब असेसमेंट गुड्स का प्रिंसिपल को करना है, या डायरेक्टली वहाँ से एक्सपोर्ट भी हो सकते हैं पर इनवॉइस वगैरह बनाना पड़ेगा। रिस्ट्रिक्शन क्या है? रिस्ट्रिक्शन ये है बेटा, principal cannot supply the goods directly from place of business of job worker unless principal declare the place of business of job worker as additional place of business. ठीक है, आ, पहला तो कंडीशन ये है कि अगर जॉब वर्क के प्लेस से, जॉब वर्क के प्लेस से मुझे एक्सपोर्ट करना है या कस्टमर यहाँ पे कस्टमर को भेजना है तो मुझे प्रिंसिपल को अपने रजिस्ट्रेशन में एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस बताना है। लेकिन अगर जॉब वर्कर रजिस्टर्ड होगा तो वो बताने की जरूरत नहीं है। मतलब सिंपल वे में कहूँ तो जॉब वर्कर अगर रजिस्टर्ड है तो आप कर सकते हो ट्रांजेक्शन एक्सपोर्ट का या कस्टमर का, नहीं है तो एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस। लेकिन कुछ केस में आप प्रिंसिपल की स्पेशल, हाँ, कुछ नोटिफाइड गुड्स में आप जो है यहाँ स्पेशल परमिशन लेके भी डायरेक्टली सप्लाई कर सकते हो अगर जॉब वर्कर अनरजिस्टर्ड होगा। Failure to return the goods within time, हाँ, अगर आपने 1 साल या 3 साल में एक्सटेंडेड पीरियड में नहीं लाया तो वो डीम सप्लाई माना जाएगा। Okay, proper accounts to be kept by principal, ये प्रिंसिपल की जिम्मेदारी होगी कि वो उसे अकाउंट रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा। और वेस्ट और स्क्रैप को अगर जॉब वर्कर रजिस्टर्ड है तो वो देगा, नहीं तो प्रिंसिपल देगा। ये हमने यहाँ पे देख लिया। चलो यहाँ पे सीबीएसई क्लैरिफिकेशन कुछ इश्यूज है। Is it compulsory to take registration for principal involve in job work transaction? नहीं, ओके, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। आप अपने थ्रेशोल्ड पे रजिस्ट्रेशन लो, सिर्फ जॉब वर्कर को ट्रांसफर कर रहे हैं इसलिए रजिस्ट्रेशन लेना ऐसा कोई जरूरी नहीं है। Registration of job work is required, job work and principal in same state और in different state. Job worker required to obtain registration only in case of his aggregate turnover in a financial exceeds threshold limit, regardless whatever the principal and job worker in same or different state. वैसे हम जॉब वर्कर को भेज रहे इसलिए वो रजिस्टर्ड ही जॉब वर्कर होना चाहिए ऐसा कुछ नहीं है, सेम स्टेट और अदर स्टेट में ऐसा कोई भी जरूरी नहीं है। लेकिन आप यहाँ पे मैं आपको कह दूँ, अ, वो अपने थ्रेशोल्ड के हिसाब से रजिस्ट्रेशन करवाएगा। ओके, ये इस सेक्शन 143 की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं कि दोनों रजिस्टर्ड होने चाहिए, वो जॉब वर्कर को भेज रहे इसलिए जॉब वर्कर रजिस्टर्ड ही होना चाहिए, ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। Next, if P supplies the goods directly from job work premises to customer, then who will be the supplier of the goods? अगर जॉब वर्क के प्लेस से डायरेक्ट कस्टमर को जा रहा है तो obviously P is the supplier of the goods, उसे इनवॉइस बनाना पड़ेगा, उसे टैक्स पे करना पड़ेगा और जॉब वर्कर का place as additional place of business उसे डिक्लेयर करना पड़ेगा अगर वो रजिस्टर्ड नहीं होगा तो।
Okay, now filing ITC 04 will be considered as a submission of intimation under section 143। Yes, अगर आप आईटीसी 04 फाइल कर रहे हो, ओके, तो वो 143 की इंटीमेशन मान ली जाएगी। उसके बाद में who will avail the ITC, हाँ आईटीसी क्लियर है, जो गुड्स प्रिंसिपल ने भेजा, जो गुड्स प्रिंसिपल ने भेजा इसका आईटीसी प्रिंसिपल लेगा, और जो गुड्स जॉब वर्कर ने यूज किए उसका आईटीसी जॉब वर्कर लेगा। बात खत्म है, सीधी है, सिंपल है। ओके, तो यहाँ पे who avail the ITC in respect of inputs और capital goods that directly send to the job worker, तो उसका तो प्रिंसिपल ही लेगा ना बेटा। ओके, और जॉब वर्कर कौन सा लेगा, तो जो जॉब वर्कर ने यूज किए, inputs use by him by supplying job work service, तो वो उसके आईटीसी लेगा। इस तरह से मैंने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें कवर कर लिए हैं। अगर मजा आया होगा तो जोर से बोलो यस सर। एक डायग्राम देखो आपका थेरी कैसे सिंपल कर देती है। वेरी गुड। आपके कोई डाउट्स हो गए तो मैं ये ऐसे लास्ट जीएसटी के टॉपिक ऐसे ही मैं कंप्लीट करूंगा। चार्ट में इतने परफेक्ट हो जाएंगे बॉस कि आप मेरा नाम लोगे। अब आपके कोई डाउट्स हो गए तो मैं डाउट्स ले लेता हूँ। डाउट पोस्ट करो फिर से फटाफट। सर पर ये गुड्स जो जॉब वर्क के लिए खरीदा है वो प्रिंसिपल का एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड होगा क्या? बेटा खरीदने वाला थोड़ी टर्नओवर में इंक्लूड होता है। हाँ, जो बेचते वो टर्नओवर में, इसलिए आपने खरीदा होगा तो परचेस थोड़ी टर्नओवर में आती है। आपने जॉब वर्क के प्लेस से अगर सप्लाई किया होगा या एक्सपोर्ट किया होगा तो इनवॉइस तो प्रिंसिपल का ही है ना, तो प्रिंसिपल के एग्रीगेट टर्नओवर में आएगा। हाँ हाँ, एक मैं आपको याद दे दूं, सेक्शन 22 में मैंने बहुत क्लियरली समझाया था आपको, 22 में ये समझाया था कि ये एजेंट नहीं, ये जॉब वर्कर है। इसलिए सेक्शन 143 कहता है कि जो गुड्स के बिल बनेंगे वो जॉब वर्कर का टर्नओवर में नहीं आएगा। ये एक्सप्लेनेशन 2 में मैं पहले ही समझा चुका हूं कि ये, ये जो भी गुड्स यहां से बेचा जाएगा वो जॉब वर्कर के टर्नओवर में नहीं आएगा, एजेंट के केस में आता है, जॉब वर्क के केस में नहीं आता है। I hope आपको समझा होगा। तो जॉब वर्क का टर्नओवर मतलब वही सर्विस जो उसने सर्विस दी, गुड्स का टर्नओवर जॉब वर्क केस में नहीं आएगा। ठीक है। एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस के लिए केस में अलग-अलग रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा क्या? नहीं नहीं नहीं, एडिशन अलग नहीं लेना पड़ता है, वो आपके एग्जिस्टिंग रजिस्ट्रेशन में अमेंड करना पड़ता है as additional place of business. Sir audio recording revision जो आपके थे आगे भेजूंगा बेटा, और भेजूंगा मैं, करता हूँ करता हूँ। रिफंड ऑफ आईटीसी पॉसिबल है क्या? आईटीसी के रिफंड सिर्फ दो ही केस में मिलते हैं बेटा, जीरो रेटेड और इन्वर्टेड। यहाँ रिफंड नहीं, आपको जो आईटीसी ले लिए वो ले लिए, अब आपको सप्लाई ट्रीट करना पड़ता है जब एक साल या तीन साल में नहीं आया, और वो सप्लाई का जीएसटी देना पड़ता है, उसका वैल्यूएशन तो फिर वो रूल 30 में चले गया, 110%। ओके, वो सप्लाई मान लिया 110% रूल 30 में चले गया, उसमें आप आईटीसी ले लो, लेकिन आपको सप्लाई ट्रीट करके उसके ऊपर जीएसटी देना पड़ेगा। नहीं नहीं, आरसीएम का सवाल ही नहीं है, अनरजिस्टर्ड प्रिंसिपल आरसीएम सब केस में थोड़ी लगता है, जो नोटिफाइड केस है उसमें ही लगता है।
यस बेटा, एक्सपोर्ट के केस में, अ, यहाँ पे जॉब वर्क का रजिस्टर, रजिस्ट्रेशन चाहिए। नहीं, जॉब वर्क के साथ में आरसीएम का कंसेप्ट नहीं आता है। सर जो जॉब वर्कर दूसरे स्टेट में है वो भी तो अनरजिस्टर्ड नहीं, अ, लेना for additional place of business. नहीं, दूसरे स्टेट में भी होगा तो भी आप डिक्लेयर तो कर सकते हो ना एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस, उसमें क्या प्रॉब्लम है। चलो डन, ओके, यहाँ रुकते हैं, ये सेशन यहाँ पे हम एंड करते हैं।